स्वागत है आप सभी का नए एक वीडियो लेक्चर में। PA/SA के आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम करेंगे इस वीडियो में। तीन वीडियोस ऑलरेडी बनाई जा चुकी हैं post office guide part two volume six और सेवन के ऊपर। आपने नहीं देखी हैं आप चैनल का रिव्यू कर सकते हैं जाकर, वहां पे आपको तीनों वीडियोस मिल जाएंगी। आगे भी इसकी एक और वीडियो बनाई जाएगी। टोटल आपके सिक्स हंड्रेड से भी ज़्यादा क्वेश्चंस हो जाएंगे जिनको हम कवर कर रहे हैं और ये most important question है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपकी तैयारी को और भी बेहतर बनाने में ये आपकी मदद करेंगे। तो आप जुड़ के इनको ज़रूर कर लीजिएगा अच्छे से, ये आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। साथ में रेगुलर क्लासेस जो हमारी चल रही हैं उनके बारे में आपको जुड़ना है, मैसेज कर देना है स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमें। और रेगुलर क्लासेस में जुड़ने का आपको बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है क्योंकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम हर एक टॉपिक के लिए आपको प्रोवाइड करवाएंगे। हर एक एग्जाम के लिए इसी तरह से प्रेपरेशन करवाई जाती है, हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं, वीडियो लेक्चर्स दिए जाते हैं, डेली आपके एग्जाम होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स करवाए जाते हैं, मैथ जीके वगैरह भी जो भी होता है वो करवाया जाता है। तो आप जुड़ के उनका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं PA/SA के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो इसमें भी post office guide part two volume six और सेवन के क्वेश्चंस रहने वाले हैं कंबाइन। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन का आंसर आपको गलत लगे आप कमेंट सेक्शन में उस चीज़ के बारे में ज़रूर बताकर बाकियों की भी हेल्प कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का हमारे पास, for how many times repacking charges can be levied on a foreign parcel. विदेशी पार्सल पर कितनी बार रीपैकिंग चार्जेस लगाए जाते हैं। अब रीपैकिंग चार्जेस क्या होते हैं, जब भी मान लीजिए आपने कोई पार्सल भेजा है, विदेश विदेश के लिए भेजा है, रास्ते में वो फट जाता है या फिर ऐसी स्थिति में आपको लगता है कि उसके अंदर आपने जो सामान भेजा वो गिर सकता है, उसको दोबारा से पैक करने की ज़रूरत है, तो डिपार्टमेंट उसको दोबारा से पैक करता है, उसको कहते हैं रीपैकिंग करना। अब जब रीपैकिंग की जाती है तो उसके लिए रीपैकिंग चार्जेस लिए जाते हैं। लिए तो किससे जाएंगे, आपके एड्रेस ही से लिए जाएंगे। तो एक ही बार ये रीपैकिंग चार्जेस होल ट्रांसमिशन में लगाए जा सकते हैं, पूरे ट्रांसमिशन में सिर्फ एक ही बार आपके रीपैकिंग चार्जेस किसी भी फॉरेन पार्सल के ऊपर लगाए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है आपके पास, CRC sends bag to which of the following for further dispatch either through air और सरफेस। सीआरसी क्या होता है, सीआरसी आगे किनको बैग फॉरवर्ड करता है कि आगे उनको प्रेषित करना है, चाहे वो एयर से करें चाहे सरफेस से, लेकिन जो सीआरसी है वो बैग किनको भेजेगा आगे, ट्रांजिट ऑफिसेज को, परिवहन कार्यालयों को भेजता है, फिर आगे वो उनको प्रेषित करते हैं, चाहे वो एयर से करें सरफेस से, लेकिन सीआरसी किसको भेजेगा, ट्रांजिट ऑफिस को भेजेगा। आगे ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा लंबा भी है। लंबे में क्या है इसमें ये आपको ध्यान रखना है, कैश लिमिट की यहाँ पे बात हम करेंगे कि अगर आपके पास डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय है, बीपीएम है, एमडी, अभी पोस्ट ऑफिस में जो कैश को लेके जाते हैं या वो डिपॉजिट करने आते हैं वो अलग अलग हो सकते हैं, ठीक है, और डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय हो सकते हैं, एमटीएस है, कुछ भी है, तो उनकी लिमिट जो है वो अलग अलग होती है। तो हमें वही चीज़ में यहाँ पर देखना है कि कितनी लिमिट हो सकती है किसी की।
What is the limit for cash remittance through departmental employee accompanied by another departmental employee? तो कैश लिमिट की, धन प्रेषण की लिमिट हमको बतानी है कि जब भी आपका एक विभागीय कर्मचारी दूसरे विभागीय कर्मचारी के साथ कितना कैश लेके जा सकता है या फिर आ सकता है। सबसे पहले आपके पास दिया हुआ है loose cash through departmental employee. तो कोई भी विभागीय आपका कर्मचारी है तो वो खुला कैश, खुला मतलब कि वो अपने साथ कितना कैश लेके जा सकता है, पाँच लाख रुपए लेके जा सकता है। उसके बाद अगर डिपार्टमेंटल एमएमएस है, उसके साथ एमटीएस भी है और थर्ड कौन है, तीन ड्राइवर भी है साथ में, ये तीनों हैं cash in cash bag enclosed in account bag. और यहाँ पे कैश को कैसे कैश बैग में बंद करके अकाउंट बैग में डाला हुआ उस कैश बैग को, तो ऐसी स्थिति में बीस लाख रुपए लेके जा सकते हैं। उसके बाद आपके पास hired MMS plus MTS plus driver, जब ये तीनों होंगे cash in cash bag enclosed in account bag within city limits. अब यहाँ पे सिटी लिमिट्स भी आ रही हैं, अगर तो विद इन सिटी लिमिट्स हैं तो पाँच लाख रुपए लेके जा सकते हैं, अगर सिटी के बाहर जाना है तब दो लाख रुपए लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिपार्टमेंटल एमएमएस था, यहाँ पे हायर्ड उसको किया हुआ है एमएमएस को, तो इसमें ही बस इतना ही फ़र्क है। और साथ में सिटी लिमिट्स की भी बात की गई है, तो विद इन सिटी लिमिट्स है तो पाँच लाख रुपए, आउटसाइड जा रहे हैं तो दो लाख रुपए लेके जा सकते हैं। आगे आपके पास आरएमएस सेक्शन और railway by TVP through cash bag enclose in account bag दो लाख रुपए लेके जा सकते हैं। Account bag handed over to carrier in weighment system और रोड ट्रांसपोर्ट। अब ये क्या चीज़ होती है, अब जैसे आपकी डाक आती है मोस्टली कैसे आती है, या तो वो ट्रांसपोर्ट के ज़रिए या किसी व्हीकल में, ठीक है, व्हीकल भी वही चीज़ हो गई, तो ट्रांसपोर्ट के ज़रिए आ रही है, वेटमेंट सिस्टम के ज़रिए आ रही है, तो अकाउंट बैग में कितना कैश भेजा जा सकता है, चालीस हज़ार रुपये भेजे जा सकते हैं। आगे आपके पास अंडर आर्म्ड एस्कॉर्ट, तो एस्कॉर्ट अगर कर रही है आर्मी उसको, ठीक है, तब कितना लेके जा सकते हैं, कोई भी लिमिट नहीं है भाई, जितना मर्जी ले जाओ, ठीक है। आगे आपके पास cash through departmental employee accompanied by another departmental employee, तो सबसे पहले एक विभागीय कर्मचारी है और उसका साथ देने के लिए दूसरा भी कोई विभागीय कर्मचारी है तो दस लाख रुपए लेके जा सकते हैं। आगे आपके पास कैश थ्रू बीपीएम, एवीपीएम और डाक सेवक। अब ये है हमारे पास, अगर तो बीपीएम के जरिए भेज रहे हैं, एवीपीएम है या फिर डाक सेवक है तो एक लाख रुपए। डाक सेवक कौन होता है, जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक। उसके बाद आपके पास cash through BPM, AVPM, डाक सेवक accompanied by another VPM, AVPM और डाक सेवक। अभी यहाँ पे दो जने हो गए, ठीक है, बीपीएम, एवीपीएम, डाक सेवक, इन्हीं में कंबाइन करके दूसरा भी इनके साथ कोई है तो दो लाख रुपए लेके जा सकते हैं। तो ये लिमिट पूछी जाती है बार बार, इसको अच्छे से अभी कर लेना, ठीक है। पूछा मोस्टली यही जाता है कि डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय कितना लेके जा सकता है, या फिर अगर एक डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय के साथ दूसरा डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय है तब कितना लेके जा सकते हैं।
चलिए जी, अगला क्वेश्चन क्या है आपके पास? Who prepares SO summary at head post office? प्रधान डाकघर में एसओ समरी को तैयार करने का काम कौन करता है? सब अकाउंट असिस्टेंट करता है। आगे कुछ एक इंपॉर्टेंट फॉर्म नंबर्स है। बीओ समरी कौन से फॉर्म के ऊपर बनाई जाती है? एक बीओ डेली अकाउंट होता है, वो ए सी जी ट्वेंटी टू ए के ऊपर बनाया जाता है। एक आपकी क्या होती है, बीओ समरी होती है, उसको ए सी जी थ्री ए फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है। एच ओ समरी को ए सी जी वन फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है। एक आती है ट्रेजरर कैश बुक, दूसरी होती है ट्रेजरर पासबुक। अब दोनों को अलग अलग फॉर्म के ऊपर बनाते हैं। अगर तो ट्रेजरर कैश बुक है भाई ए सी जी टू के ऊपर उसको बनाया जाएगा, और यहाँ पे नीचे दिया हुआ है ट्रेजरर ट्रेजरी पासबुक की बात करें ए सी जी एट के ऊपर इसको बनाया जाता है। और उसके बाद हमारे पास S O summary, S O summary को ए सी जी थ्री के ऊपर बनाया जाता है। और आगे आपके पास बीओ डेली अकाउंट। अब जो बीओ डेली अकाउंट होता है इसको ए सी जी ट्वेंटी टू ए के ऊपर बनाया जाता है। ये इंपॉर्टेंट है भाई, आपने देखा होगा बीओ में जब भी बनाते हैं तो लेफ्ट हैंड कॉर्नर में लिखा होता है ए सी जी ट्वेंटी टू ए। आगे आपके पास एडवांस रजिस्टर ए सी जी सिक्सटी के ऊपर इसको बनाया जाता है। पोस्ट मास्टर की आदेश पुस्तिका को एम एस वन के ऊपर बनाया जाता है। एरर बुक एम एस टू के ऊपर बनाई जाती है। नॉमिनल रोल जो होता है एम एस ट्वेल्व के ऊपर बनाया जाता है। और बुक ऑफ एड्रेसेस इंस्ट्रक्शन प्राप्तकर्ता के निर्देशों की जो पुस्तक होती है एम थर्टी टू के ऊपर उसको बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what are minimum dimensions for foreign parcel. विदेशी पार्सल के लिए न्यूनतम आयाम क्या है? 140 बाई 90 मिलीमीटर। पिछली वीडियोस में भी आया था, आप भूले ना, इसलिए इसको दोबारा करवा रहा हूँ। 140 बाई 90 मिलीमीटर भी याद रखना। अगला है आपके पास, how many types of custom declaration form are presently in use. Custom declaration form क्या होते हैं आपके? सीमा शुल्क घोषणा पत्र जो होते हैं प्रेजेंट में, वर्तमान में कितने प्रकार के हैं जो डिपार्टमेंट में यूज़ किए जाते हैं? दो, C N twenty two and C N twenty three. कब यूज़ किए जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए, पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन में भी हम करते हैं। आगे है आपके पास, The selections provided on the sorting cases should be based on the actual tariff pattern of how many years. अब जो सॉर्टिंग केसेस होते हैं, छंटाई केस जो होते हैं, उनमें सिलेक्शंस प्रोवाइड करवाई जाती हैं आपको डाक छांटने के लिए। जो सिलेक्शंस होती हैं वो एक्चुअल कितना टैरिफ देखा जाता है, कितने वर्ष का देखा जाता है, दो सालों का टैरिफ देखा जाता है, दो सालों की डाक की मात्रा देखी जाती है, उसके हिसाब से आपको सॉर्टिंग केस पर सिलेक्शंस जो हैं वो प्रोवाइड करवाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, who writes the mail abstract. डाक सार को किसके द्वारा लिखा जाता है? एच एस ए के द्वारा, हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा। मेल एब्स्ट्रैक्ट किसके द्वारा लिखा जाएगा? हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट के द्वारा। अगला क्वेश्चन आपके पास, which contains the records of bags that are due to be opened in each set of CRC. CRC के प्रत्येक सेट में खोले जाने वाले बैगों का रिकॉर्ड कौन रखता है, किस में रहता है? ड्यू मेल लिस्ट में रहता है। ड्यू मेल लिस्ट जो होती है उसमें दिखाया जाता है कौन से बैग जो है खोले जाने हैं, किनको भेजा जाना है, किनको प्राप्त करना है, ठीक है, कब करना है, कैसे करना है, वो सारी चीज़ें ड्यू मेल लिस्ट में रहती हैं।
अगला है आपके पास treasury passbook is prepared in which form. Treasury एक पासबुक आ गई, ये कौन सी होती है? कैश बुक। तो ये पासबुक ए सी जी एट फॉर्म के ऊपर बनाई जाती है। अगला क्वेश्चन आपके पास, what is the minimum number of articles for pre payment of postage in cash. Pre payment of postage in cash इस सुविधा के लिए आपको अगर चाहिए, ठीक है, ये वाली सुविधा आपको चाहिए, मिनिमम कितने आर्टिकल्स होने चाहिए पोस्ट करने के लिए? 500 आर्टिकल्स एट ए टाइम, एक बार में 500 आर्टिकल आपके पास होने चाहिए पोस्ट करने के लिए। अगला क्वेश्चन आपके पास, who is the competent authority for granting bulk bag facility for printed papers under bulk bag system. Bulk bag system के तहत आप प्रिंटेड पेपर भेजना चाहते हैं तो उसके लिए जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वो कौन है? आपको इसके लिए हेड ऑफ सर्कल को एप्लीकेशन देनी पड़ती है। हेड ऑफ सर्कल यानी कि सी पी एम जी। तो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन हो जाएगी बल्क बैग फैसिलिटी प्रोवाइड करने के लिए? हेड ऑफ सर्कल CPMG हो जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the maximum weight limit for a foreign packet containing Braille script. अब ये ब्रेली वाली स्क्रिप्ट क्या चीज़ होती है, आपने अगर अच्छे से पढ़ा है तो ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट में जब हम पढ़ते हैं तो ब्रेली एक लिपि होती है, उस लिपि में अगर कोई स्क्रिप्ट लिखी हुई है तो उसको ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के जरिए भेजा जाता है। तो यहाँ पे किसकी बात की गई है? ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट की बात की गई है। मैक्सिमम आप किस वेट तक भेज सकते हैं? 7 किलोग्राम तक भेज सकते हैं। भाई सभी वीडियोज़ में ये बोल रहा हूँ मैं, कुछ एक आपके ऐसे हैं जिनमें इनलैंड में भी और फॉरेन में भी जो वेट लिमिट है वो सेम है, उसमें से आपका एक ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट भी है। अगला है आपके पास, what is maximum weight limit of aerogram. Aerogram का मैक्सिमम वेट कितना हो सकता है? 3 ग्राम। और अगर हम इसी की बात करें इनलैंड में कितना होगा? इनलैंड में होगा ही नहीं। इनलैंड में क्यों नहीं होगा? इसलिए नहीं होगा क्योंकि एरोग्राम भाई इकलौता है, इसकी इनलैंड में, ठीक है, आपकी अंतर्देशीय डाक में इससे मिलती जुलती कोई श्रेणी है ही नहीं, ठीक है, तो इसलिए ये अकेला ही 3 ग्राम इसका मैक्सिमम वेट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the maximum amount for which any foreign parcel can be insured in BO. अब यहाँ पे क्वेश्चन दो बन गए आपके, दो क्या बन गए कि क्या फॉरेन पार्सल को ब्रांच ऑफिस में भी इंश्योर किया जा सकता है? बिल्कुल भाई किया जा सकता है। लिमिट कितनी रहेगी? सिक्स हंड्रेड रुपीज़, छः सौ रुपये तक कर सकते हैं। इनलैंड में भी छः सौ ही है और आपके फॉरेन में भी 600 ही है। Foreign philatelic deposit account service is available to foreign collectors. तो विदेशी डाक टिकट संग्रहकर्ताओं के लिए जो फ्लैटली की सुविधा होती है ये कहाँ पे उपलब्ध है? फ्लैटली ब्यूरो मुंबई जीपीओ। जो उनके जो भी ऑर्डर होते हैं उनको कहाँ पे निष्पादित किया जाता है? फ्लैटली ब्यूरो बॉम्बे जीपीओ में किया जाता है। आगे है आपके पास air mail items received from any country for delivery in India. किसी भी देश से प्राप्त होने पर जो भी एयर मेल आइटम्स होती हैं, यानी कि जो हवाई मार्ग से प्राप्त होती हैं, may be redirected to any place within India free of cost. उनको भारत के भीतर मुफ्त पुनर्निर्देशन दिया जाता है, बिना किसी शुल्क के पुनर्निर्देशित किया जाता है। May be redirected to another country, उनको दूसरे किसी देश में भी रिडायरेक्ट किया जा सकता है, लेकिन on payment of air surcharges, इसके लिए आपको एयर सरचार्ज जो है वो देने पड़ेंगे, फ्री नहीं किया जाएगा।
अगला है आपके पास in case of insured foreign articles containing bank notes, currency notes and gold coin और bullion, the article should be. अब ये क्या चीज़ हो गई भाई, आर्टिकल शुड बी, तो यहाँ पे आपके पास बोला गया आप इंश्योर्ड फॉरेन आर्टिकल कोई है जिसमें क्या आपकी चीज़ें हैं, बैंक नोट हैं या करेंसी नोट है या फिर आप उसमें सोने के सिक्के भेज रहे हैं, बुलियन भेज रहे हैं, ऐसी सारी चीज़ों को जब भी आप भेजते हैं insured for the actual value of the contents, तो जो इंश्योरेंस की जाएगी उस आर्टिकल की वो किसके लिए की जाएगी, जो उन आर्टिकल्स की, जो उन कंटेंट की, यानी कि कंटेंट क्या हो जाएगा, जो भी आप उसमें चीज़ भेज रहे हैं, ठीक है, चाहे आप बैंक नोट भेज रहे हैं, मान लीजिए आप करेंसी नोट भेज रहे हैं, तो उसकी जो इंश्योरेंस की जाएगी वो करेंसी नोट्स की एक्चुअल वैल्यू के लिए की जाएगी। ये इनके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। बैंक नोट है, करेंसी नोट्स हैं, गोल्ड कॉइन है, बुलियन है, इनकी जो इंश्योरेंस है इनकी एक्चुअल वैल्यू के लिए की जाएगी, मतलब आप कितने रुपए के लिए भेज रहे हैं उतने रुपए के हिसाब से इंश्योरेंस की जाती है। अगला है आपके पास validity period of instructions received from every change of addresses, तो ये हम कर चुके हैं, इनलैंड में आ चुका है, फिर भी मैं बता देता हूँ भाई क्या चीज़ होती है ये। जब भी कोई प्राप्त करता अपनी कोई जगह छोड़ के जाता है, अपनी जगह मतलब कि एक जगह छोड़ के दूसरी जगह पे चला जाता है, एक पोस्ट ऑफिस में एरिया जाता था उसका, अब दूसरे पोस्ट ऑफिस में वो रहने, दूसरे पोस्ट ऑफिस में नहीं मतलब दूसरे पोस्ट ऑफिस के अंदर जो एरिया आता है वहाँ पे रहने चला गया है। अब यहाँ पे क्या होता है, उसके लिए जो आर्टिकल्स आते हैं उनका वितरण कैसे किया जाएगा, उस चीज़ के लिए वो इंस्ट्रक्शंस दे के जाता है, निर्देश दे के जाता है। अब निर्देश दे के भी जाता है और देगा भी किनको, एक तो सबसे पहले जहाँ से वो जाएगा, जिस जगह से वो जा रहा है वहाँ के पोस्ट ऑफिस को देता है, दूसरा वो जिस नई जगह पे जाता है वहाँ के पोस्ट ऑफिस को भी देता है, तो उन दोनों जगहों के पोस्ट ऑफिस को वो देता है इंस्ट्रक्शंस, और उन इंस्ट्रक्शंस की जो वैलिडिटी रहती है वो तीन महीने की रहती है। अब एक आती है यहाँ पे तीन साल, बहुत सारे कन्फ्यूज़न होते हैं क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस में एक तीन साल आती है, एक इंस्ट्रक्शंस आपकी तीन साल वाली भी है, ठीक है। तीन साल वाली कौन सी इंस्ट्रक्शंस होती हैं, जिसमें आपका एड्रेसी अपने सिवा किसी दूसरे व्यक्ति को आर्टिकल्स लेने के लिए पोस्ट मास्टर को अधिकृत करता है, मतलब कि उसके लिए जो आर्टिकल्स आएंगे वो पोस्ट मास्टर को अधिकृत करके जाता है कि भाई आप मेरे आर्टिकल्स इस व्यक्ति को दे सकते हैं। तो ये वाली जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं तीन साल तक वैलिड रहती हैं, इसमें भाई आपके मनी ऑर्डर भी शामिल होते हैं, वो भी दिए जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपके पास, but is general maximum limit of weight for a foreign parcel is, विदेशी पार्सल के लिए भाई ये कर चुके हैं, बहुत बार कर चुके हैं, अब आपको पता होना चाहिए इनलैंड में और फॉरेन में इनकी वेट लिमिट क्या है, समान है, तो बीस के जी आ जाएगा। आगे है आपके पास undelivered outward foreign parcel are return to the sender on payment of postage charges for journey of parcel generally equivalent to. ये क्या चीज़ हो गई भाई, यहाँ पे अब यहाँ पे देखिए, जब भी आप पार्सल भेजते हैं फॉरेन कंट्री के लिए, मैंने बोला जब भी कोई आप लेटर भेजते हैं या कुछ भी भेजते हैं तो मान लीजिए आपने पार्सल भेजा, लेटर भी भेज सकते हैं। लेटर भेजेंगे तो क्या होता है, कुछ एक चार्जेस जो होते हैं आपके एड्रेस ही से लिए जाते हैं। अब जब भी पार्सल भेजा जाता है, इसमें क्या होता है, आपने जब पार्सल भेज दिया तो ये सिर्फ आउटवर्ड जर्नी को ही कवर करता है। आउटवर्ड जर्नी मतलब यहाँ पे मान लीजिए आपका ऑफिस ऑफ पोस्टिंग है, यहाँ पे ऑफिस ऑफ डिलीवरी है, तो ये वाला जो पार्सल होगा आपने जो चार्जेस जिसके लिए दे दिए हैं वो कब को आपके कब तक रहेंगे, जब तक ये वाला आर्टिकल यहाँ पे पहुँच नहीं जाता। अब यहाँ पे पहुँच गया, मान लीजिए यहाँ से इसको रीडायरेक्ट करना है, किसी और जगह पे भेजना है, आगे भेजा जाना है, तो ऐसी सभी स्थितियों में आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ेंगे, रीडायरेक्शन चार्जेस देने पड़ेंगे। लेकिन अगर ये यहाँ पे डिलीवर नहीं हो पाता है और वापस आपके ऑफिस ऑफ पोस्टिंग को आता है तो ऑफिस ऑफ पोस्टिंग है मैं इसके लिए सेंडर को फिर से चार्ज देने होंगे अगर उसको वो पार्सल चाहिए। अब सेंडर को कितने चार्जेस देने होंगे भाई, जितने उसने भेजने के लिए दिए थे उतने ही मोस्टली इक्विवेलेंट रहते हैं, ठीक है, लगभग आपके बराबर ही रहते हैं, मतलब कि जितने उसने भेजने के लिए दिए थे उतने उसके वापस आने के लिए भी लगेंगे, तो वो चार्जेस देगा तभी उसको पार्सल मिल पाएगा। अगला है आपके पास, if a parcel addressed post resident is not taken delivery within seven days following the date of its arrival in the office of delivery, warehousing charges shall be levied from the. Warehousing charges क्या होते हैं, माल गोदाम प्रभार। आपका पार्सल जो है रोक के रखा जाता है, उसको रखने के लिए कोई जगह चाहिए। अब यहाँ पे दो चार किलो हो तब तो रोक के रखा जा सकता है, भाई पोस्ट ऑफिस में भी रोक लें, लेकिन अब बड़े पार्सल्स को क्या करना पड़ता है, अलग जगह पे रखना पड़ता है, नहीं तो पोस्ट ऑफिस तो पार्सल से ही भर जाएगा, लेटर से ही भर जाएगा, तो उनको रखने के लिए भी माल गोदाम प्रभार देना पड़ता है भाई, वेयर हाउसिंग चार्जेस देने पड़ते हैं। तो अगर कोई भी पार्सल है उसको पोस्ट रेस्टोरेंट के रूप में भेजा गया, अब क्या किया जाता है, पोस्ट रेस्टोरेंट को तो भाई एक महीना रोक के रखा जा सकता है। अब क्या होता है यहाँ पे उसको अगर सात दिन तक उसका जो एड्रेस ही है प्राप्त करता है वो पोस्ट ऑफिस से लेके नहीं चला जाता है, तब उसके ऊपर वेयरहाउसिंग चार्जेस लगने शुरू हो जाते हैं आठवें दिन से। अब कई जगह पे सात दिन पड़ते हैं, कई जगह पे आठ दिन पड़ते हैं। अब ऐसा क्यों आप पढ़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या होता है, अगर तो आपसे पूछा जाए कि भाई कौन से दिन के बाद ये चार्जेस लगने शुरू हो जाएंगे, तो warehousing charges shall be levied from which day. अगर विच डे पूछा जाए कि कौन से दिन से लगने शुरू हो जाएंगे तब आ जाएगा एट्थ डे से, ठीक है, आठवें दिन से। लेकिन अगर पूछा जाए आफ्टर विच डे, कौन से दिन के बाद से लगने शुरू हो जाएंगे, तो भाई आ जाएगा सेवन्थ डे, सातवें दिन से। तो इसलिए पढ़ते हैं आप सात दिन और आठ दिन दोनों में आप फ़र्क समझ लेना है, क्वेश्चन जो पूछा है उसी के हिसाब से आंसर देना है, गलत मत करके आ जाना। अगला है आपके पास A P P U was established in the year, भाई ये कर चुके हैं 1961, पिछली वीडियो में अच्छे से किया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कितने देश शामिल हैं, कौन कौन से शामिल हैं, वो सारा हम कर चुके हैं।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। If any postal article found or believed to contain the prohibited items in course of transmission by post it will be. अगर कहीं पे ऐसा संदेह हो जाता है कि किसी भी आर्टिकल के अंदर कोई ऐसा सामान आप भेज रहे हैं जो क्या प्रतिबंधित है, यानी कि प्रोहिबिट है, आप उसको नहीं भेज सकते थे, फिर भी ऐसा शक हो रहा है कि किसी आर्टिकल के अंदर भेजा जा रहा है, तो क्या किया जाएगा? इंटरसेप्ट कर लिया जाएगा, उसको रोक लिया जाएगा and send to the nearest custom collector, और नज़दीकी सीमा शुल्क कलेक्टर को उसे भेज दिया जाएगा। अगला है आपके पास the examination and assessment of duty on foreign inward articles are performed in the. तो जो भी आपके फॉरेन कंट्री से, विदेशों से भारत में वितरित होने के लिए लेख आते हैं, उनके ऊपर सीमा शुल्क लगाना और उसकी जांच करना, ये काम कौन करता है? या तो फॉरेन पोस्ट ऑफिस या फिर सब फॉरेन पोस्ट ऑफिस, ठीक है, दोनों ही करते हैं। फॉरेन पोस्ट ऑफिस भी कर देता है और सब फॉरेन पोस्ट ऑफिस भी कर देता है। अगला क्वेश्चन आपके पास, limit of insurance of foreign parcel, विदेशी पार्सल के लिए जो इंश्योरेंस की लिमिट है, आप किस सीमा तक उस किसी भी फॉरेन पार्सल का बीमा करवा सकते हैं? Varies according to the country of destination, गंतव्य के देश के हिसाब से वेरी करता है, अलग अलग होता है, सभी के लिए सेम नहीं है। चलिए जी अगला क्वेश्चन है आपके पास, complaints and inquiries regarding articles of letter mail and parcel mail in foreign post must be submitted before the lapse of one year counting from. अब आपको कंप्लेंट करनी है, कोई इंक्वायरी करनी है, किसी के खिलाफ नहीं, आपके ही अपने आर्टिकल के लिए, ठीक है। आपने आर्टिकल भेजा था, चाहे वो लेटर मेल का, अब आर्टिकल में तो लेटर भी आ जाते हैं, पार्सल भी आ जाते हैं, तो चाहे वो पत्र मेल का था, चाहे वो पार्सल मेल का था, आपने फॉरेन पोस्ट में उसको भेजा, विदेश के लिए भेजा है, विदेश वो पहुंचा नहीं आपका लाडला जो भी था, तो उसके लिए आपको कंप्लेंट करनी है या फिर इंक्वायरी आपको करनी है तो एक साल के भीतर करनी है, ठीक है। ये लिखा हुआ है before the lapse of one year, एक साल खत्म होने से पहले आपको करनी है। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसके आगे आपसे पूछी गई है, काउंटिंग फ्रॉम, ये जो एक साल की गणना की जाएगी ये कब से की जाएगी? The day following the day on which the article was posted. तो जिस दिन आपने आर्टिकल को पोस्ट किया था उसके अगले दिन से एक साल के भीतर आपने करनी है। ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट भी है और कंफ्यूजिंग भी है। मान लीजिए पाँच तारीख थी, आपने आर्टिकल को पोस्ट कर दिया, अब एक साल के भीतर आपको उसके लिए इंक्वायरी या कंप्लेंट करनी है, तो मतलब एक साल ये जो गिना जाएगा ये कब से गिना जाएगा? पाँच तारीख से अगले दिन से, यानी कि छः तारीख से गिना जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, up to which limit a sub post master of a time sub post office, time scale sub post office can sanction deceased claim case in national saving scheme where no nomination exist और no legal evidence is available. तो यहाँ पे आपको बतानी है वो लिमिट जहाँ पे एक सब पोस्ट मास्टर, जो कि कहाँ का सब पोस्ट मास्टर है, time scale sub post office का सब पोस्ट मास्टर है, वो डिसीज्ड क्लेम केस किस हद तक सैंक्शन कर सकता है अगर वो आपका अकाउंट कैसा है, नेशनल सेविंग स्कीम का अकाउंट है और जहाँ पे कोई भी नॉमिनेशन उपलब्ध नहीं है और ना ही लीगल एविडेंस है, तो पचास हज़ार रुपये तक वो कर सकता है।
अगला है आपके पास limit of conveyance of cash through departmental employees, ठीक है। तो ये हमने अभी थोड़ी देर पहले किए थे, पूरी एक लिस्ट हमने की थी। अब आपको कितना याद है वो तो आपको ही पता होगा भाई, पाँच लाख रुपए तक भेज सकते हैं अगर डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय अकेला लेके जा रहा है, ठीक है। डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय लूज लेके जा रहा है, पाँच लाख रुपए तक लेके जा सकता है। अगला है आपके पास which of the following ways by which S O is ordinarily provided with funds when the cash collections of office are insufficient to meet its requirements। अभी हम पहले क्या कर रहे थे, हमने पहले बहुत जगह पे ये कर लिया कि अगर सब ऑफिस के पास सरप्लस फंड हो जाते हैं भाई, एक्स्ट्रा फंड हो जाते हैं, तो कैसे वो उनका निपटान करता है। तो हमने वहाँ पे किया था, अगर तो वो ट्रेजरी और बैंक स्टेशन पे है तो वो ट्रेजरी में जमा कर सकता है, बैंक में डिपॉजिट कर सकता है, एचओ को प्रेषित कर सकता है भाई, या दूसरे एसओ को दे सकता है। ये हमने किया था। अभी यहाँ पे क्या है, अभी उसके पास जो फंड है वो कम है, उसकी जो ज़रूरत है वो ज़्यादा है। अब ऐसी स्थिति में उसको जो एक्स्ट्रा फंड चाहिए वो कहाँ से लेके आएगा। कई एसओ की लिमिट कम होती है, बहुत कम होती है, चालीस हज़ार भी होती है। अब चालीस हज़ार लिमिट है, अब कोई कस्टमर आ गया जिसको भाई दो लाख रुपए चाहिए, अब कैसे देंगे, तो उसके लिए एक्स्ट्रा फंड चाहिए, तो वो मंगवाएगा कहाँ से, कहाँ से लेके आएगा। By drawing from bank authorise, तो अधिकृत बैंक से विड्रॉ कर सकता है। By remittance from another sub office, या फिर दूसरे किसी सब ऑफिस से वो धन प्रेषण ले सकता है। By remittance from head post office, या फिर हेड ऑफिस से वो रिमिटांस ले सकता है। तो इन्हीं सब तरीकों से वो क्या कर सकता है, आपका अपनी जो भी ज़रूरत है उसको पूरा कर सकता है। अगला है आपके पास post master order book M S one is a record maintained in head office of. अब ये जो पोस्ट मास्टर ऑर्डर बुक होती है जिसको एम एस वन फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है, पढ़ा है हमने थोड़ी देर पहले, एम एस वन के ऊपर बनती है। तो ये एक रिकॉर्ड होता है जो हेड ऑफिस में मेंटेन किया जाता है। होता किस चीज़ का रिकॉर्ड है वो आपको बताना है। अनयूजुअल अकरेंसेस, ठीक है, कोई भी आपकी ऐसी घटना जो असामान्य है, ठीक है। उसके बाद examination of uniforms and kits, जो भी यूनिफॉर्म्स होती हैं, किट वगैरह होती हैं, उनकी जाँच की। Examination of locks in use, जो भी उपयोग में आप प्रयोग कर रहे हैं ताले वगैरह लगाने के लिए कहीं, उनकी कंडीशन की एग्जामिनेशन की ये रिकॉर्ड होते हैं, ये सारी चीज़ों का ये रिकॉर्ड रहता है। अगला है आपके पास designation of official in charge of a mail department of a sorting mail office. छंटाई डाक कार्यालय का जो मेल डिपार्टमेंट होता है उसका ऑफिशियल इंचार्ज कौन होता है, हेड सोर्टिंग असिस्टेंट होता है, प्रधान छंटाई सहायक होता है। अगला है आपके पास the portfolio will always remain in the personal custody of. तो ये जो postman की तैयारी कर रहे हैं वो भी अच्छे से याद रख लेना। जो पोर्टफोलियो होता है हमेशा किसकी अभिरक्षा में रहता है, हेड सोर्टिंग असिस्टेंट और मेल गार्ड की अभिरक्षा में रहेगा, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। अगला है आपके पास full form of A M P C.
एमपीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? ऑटोमेटिक मेल प्रोसेसिंग सेंटर, ये हमने कर लिया। वहाँ पे क्या होता है, छंटाई जो है मशीनों द्वारा की जाती है। दो मशीनें होती हैं, दो दो नहीं होती हैं, दो प्रकार की होती हैं, एक एल एस एम होती है, एक एम एम एस होती है। अब यहाँ पे दो स्टेजेस में सोर्टिंग होती है, ठीक है। एक स्टेज में क्या किया जाता है, जो आपकी पिन कोडेड मेल्स होती हैं, बार कोडेड उनको बनाया जाता है, फिर उनको लेटर मशीन, जो लेटर सॉर्टिंग मशीन होती है उसमें फेडअप किया जाता है। उनकी क्या होती है, उनकी स्पीड होती है, दोनों की अलग अलग होती है। एक ये जो काम किया जाता है पिन कोडेड मेल को बार कोडेड में बनाना, एक डेस्क के थ्रू करते हैं, उसको क्या कहा जाता है, ए सी एस कहा जाता है, एडवांस कंपैक्ट सूट कहा जाता है। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ये एम पी सी का फुल फॉर्म करके पीछे नहीं हट जाना भाई, ये इसका जो टॉपिक है ना पूरा इंपॉर्टेंट है, कर लेना। चलिए अगला है आपके पास memorandum of distribution of work is issued when more than how many officials work in an office और सेक्शन। तो ये हमें बताना है कि किसी भी कार्यालय अनुभाग में कितने से अधिक ऑफिशियल्स होने पर, कर्मचारी होने पर memorandum of distribution of work कार्य वितरण का ज्ञापन इशू किया जाता है। एक से अधिक होने पर, एक से अधिक ऑफिशियल है किसी भी कार्यालय अनुभाग में तो memorandum of distribution of work को आपका जारी किया जाएगा, इशू किया जाएगा। Memorandum of distribution of work M S eleven is issued by, जो एम एस इलेवन है, एम एस इलेवन क्या होता है, memorandum of distribution of work. तो ये कार्य वितरण का ज्ञापन जो होता है किसके द्वारा इशू किया जाता है, डिविजनल हेड। डिविजनल हेड कौन होता है, सुपरिटेंडेंट या फिर सीनियर सुपरिटेंडेंट होता है। आगे आपके पास S P M, D P M, P M of H S G S O, ठीक है, किसी भी high selection grade sub office का S P M, D P M, post master and head offices are competent to sanction the deceased claim case in a national saving scheme where no nomination exists or no legal evidence is available. तो कोई भी आपका हेड ऑफिस है या वहाँ पे क्या है आपका हाई सिलेक्शन ग्रेड एस ओ है, वहाँ का एस पी एम, डी पी एम या पोस्ट मास्टर, ये किस हद तक आपके डिसीज्ड क्लेम केस को सैंक्शन कर सकते हैं नेशनल सेविंग स्कीम के को, ठीक है, जहाँ पे कोई भी ना नॉमिनेशन है, नामांकन नहीं है और ना ही कोई लीगल एविडेंस है, तो यहाँ पे एक लाख रुपए तक कर सकते हैं। यहाँ पे ये ध्यान रखना है, ठीक है। अभी हमने थोड़ी देर पहले एक क्या किया, अभी पचास हज़ार वाला भी किया है, तो ये एक लाख हो जाएगा। E C S means, E C S क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस, ठीक है। ये मैं एक बना रहा हूँ यहाँ पे चित्र, ठीक है, ये आपका चित्र हो गया, ठीक है। अभी यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस ऐसी कुछ होती है। ऐसे क्या होती है, यहाँ से एक चीज़ होती है, मान लीजिए यहाँ पे ये क्या चीज़ है, पोस्ट ऑफिस है। अब ये क्या है, कस्टमर है, ये भी कस्टमर है, ये भी कस्टमर है, ये भी कस्टमर है। अब इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस के जरिए क्या किया जाता है, पोस्ट ऑफिस से ऐसे इंटरेस्ट रेट डालने, तो रेट इंटरेस्ट रेट कैसे डालेगा, अभी एक एक कस्टमर के अकाउंट में डालेगा तब तो भाई सदियाँ लग जाएंगी। तो यहाँ पे ई सी एस जो सर्विस होती है इसका यूज़ किया जाता है। इसमें क्या होता है, एक सिंगल यूज़र सोर्स होता है, यहाँ से चलती है कोई भी ट्रांजैक्शन और बहुत सारे अकाउंट्स में डिपॉजिट हो जाती है जाके, जैसे डिपॉजिट आपके इंटरेस्ट रेट होते हैं। तो ये हो जाएगा, बहुत सारे कस्टमर्स के अकाउंट में जमा हो जाता है। तो ये होती है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस। और ये पंद्रह आर बी आई और ट्वेंटी वन एस बी आई लोकेशंस पे है। पंद्रह आर बी आई लोकेशंस जो हमने पिछली वीडियो में की थी वो पूछी गई है, मैंने इसलिए करवाई थी, पंद्रह वो पूछी गई है। और ध्यान रखना दूसरा ट्वेंटी वन एस बी आई, इक्कीस एस बी आई लोकेशंस के ऊपर और पंद्रह रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की लोकेशंस के ऊपर ये उपलब्ध रहेगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, form ten which is used in operation of national saving scheme is. तो ये किसके लिए होता है भाई? जो नेशनल सेविंग स्कीम में आपका फॉर्म टेन यूज़ किया जाता है, application for cancellation and change of nomination. तो ये एक एप्लीकेशन होती है किस चीज़ के बारे में, अगर आपको नामांकन रद्द करना है, कैंसिल करना है या फिर बदलाव उसमें करना है, तब आपके लिए फॉर्म कौन सा होता है, टेन होता है। Live mail survey is to be conducted in. Live mail survey जो होता है भाई, सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट बात है ये मंथली होता है। दूसरे जो दो सर्वे और हैं वो in the month of September होते हैं, लेकिन लाइव मेल सर्वे साल में बारह बार होगा, हर महीने में एक बार होता है। अभी यहाँ पे इसको कंडक्ट कहाँ पे किया जाता है, यानी कि कहाँ पे ये होता है, one delivery post office in each division. प्रत्येक डिवीज़न में, प्रत्येक मंडल में एक वितरण डाकघर में ये किया जाता है। अगला है आपके पास preservation period of correspondence relating to robberies, thefts etcetera inland post in R M S. तो जो आपके रेलवे मेल सर्विस में कोई भी इनलैंड पोस्ट है उसमें क्या है, कोई भी रॉबरीज के मामले हैं, इनसे संबंधित जो भी कॉरेस्पॉन्डेंस होगा, पत्राचार होगा, उसको प्रिजर्व करके रखने की जो अवधि है वो कितनी है, one year after case is close. जब आपका केस का फैसला हो गया, केस पूरी तरह से क्लोज हो गया, उस केस के क्लोज होने के एक साल तक उसको प्रिजर्व करके रखा जाता है। तो ये प्रिजर्वेशन वाला हमने पिछली वीडियो में भी किया था, उसमें हमने सारी की थी, आपने नहीं देखी है वीडियो जरूर देख लेना। अगला क्वेश्चन है आपके पास, headquarter of Ocean Postal Union, Asian Ocean Postal Union का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ए ओ पी यू का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बैंकॉक थाईलैंड में, ठीक है। ए पी पी यू बोल लीजिए, ए ओ पी यू बोल लीजिए, ठीक है। फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए कहाँ पे है, बैंकॉक थाईलैंड में है। और metal token of authorised type must be carried by all R M S officials except. ये जो आपके आर एम एस ऑफिशियल्स होते हैं, सभी बोला गया है कि वो अपने पास एक मेटल टोकन रखते हैं अधिकृत प्रकार का, जो क्या होता है अगर उनको प्लेटफॉर्म है या फिर जो मेल के लिए आपका कंपार्टमेंट होता है, ठीक है, रिजर्व, उसमें उनको यात्रा करनी पड़ती है अपनी ड्यूटी के दौरान, तो उनके पास क्या होता है, एक मेटल टोकन होता है जिससे वो अपना राइट शो करते हैं, अपना अधिकार शो कर सकते हैं कि उनको ये अधिकार है भाई यहाँ पे आने का या इसमें बैठने का। तो ये आपके पास जो भी है मेटल टोकन सभी आर एम एस ऑफिशियल्स के पास होते हैं सिवाय सुपरवाइजिंग ऑफिसर्स के पास, ठीक है, जो पर्यवेक्षण अधिकारी होते हैं इनको छोड़कर बाकी सभी के पास ये रहते हैं।
अगला है आपके पास important about registration in foreign post. तो पंजीकरण के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट है, चलिए पढ़ लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट है इतना। All letter post items including items for air transmission can be sent as registered items. सबसे पहले पत्र डाक की जितनी भी वस्तुएं इंक्लूडिंग आपके एयर ट्रांसमिशन वाली वस्तुएं भी, उनको रजिस्टर्ड करवा के, पंजीकृत करवा के आप भेज सकते हैं। आगे आपके पास bulk bag can also be registered. पिछली वीडियो में मैंने बड़ा समझाया था भाई, बल्क बैग जो है या तो अनरजिस्टर्ड आप भेजोगे या फिर उसको पंजीकृत करवा के भेजोगे, दो ही ऑप्शन है आपके पास। ना स्पीड पोस्ट होगा वो, ना उसकी इंश्योरेंस करवाई जा सकती है, ना ही एक्स्ट्रा उसको पार्सल वूर्सल या ऐसे आपने अलग दिमाग नहीं लड़ाना है। या तो वो रजिस्टर्ड होगा बल्क बैग या अनरजिस्टर्ड होगा, दो ही कंडीशंस हैं। उसके बाद चलिए आपके आगे है registration fees, basic registration fees, other charges जैसे air surcharge, fees for acknowledgement, these charges should be fully prepaid. तो हम एक क्वेश्चन करते हैं, बहुत बार वो क्वेश्चन आता है, मैं थोड़ा सा उसके बारे में समझा देता हूँ। हम करते हैं कि अगर अनपेड और अंडरपेड कोई भी आर्टिकल है उसको पोस्ट ऑफिस काउंटर पर प्रेजेंट किया जाता है फॉरेन पोस्ट में भेजने के लिए, तो आंसर में हम क्या करते हैं, it can not be registered and refuse. भाई इसको रजिस्टर नहीं किया जा सकता है और मना कर देता है, मना कर दिया जाता है करने के लिए, उसको भेजने के लिए। तो इसका क्या मतलब हो गया कि जो भी रजिस्ट्रेशन चार्जेस हैं, बेसिक रजिस्ट्रेशन फीस है, अदर चार्जेस है, एयर सरचार्ज है, फीस फॉर एक्नॉलेजमेंट है, ये सारे जो भी चार्जेस हैं ये कैसे होने चाहिए, फुली प्रीपेड होने चाहिए। इनका पूरा भुगतान आपको करना है तभी इनको भेजा जाएगा, ठीक है, तभी इनको रजिस्टर किया जा सकता है, तभी इनको फॉरेन पोस्ट में एज ए रजिस्टर्ड आर्टिकल भेजा जाएगा। Unpaid and underpaid articles can not be registered. चलिए आगे इन्होंने बोल ही दिया है कि अनपेड और अंडरपेड आर्टिकल्स जो होते हैं भाई इनको रजिस्टर्ड आप पंजीकृत नहीं करवा सकते हैं। अगला है आपके पास international tracked packet specially designed for e commerce for cross border transmission. तो इनको ई कॉमर्स ग्राहकों के लिए किया गया है, ठीक है, ये भी आपके विदेशों को भेजने के लिए होते हैं। Best economical service with visibility to send shipments to Asian Pacific region. तो एशियन पैसिफिक रीजन में जो भी आप सामान भेजना चाहते हैं उसके लिए होते हैं, ठीक है, ई कॉमर्स वाला सो आपका जो इंटरनेशनल ट्रैक्ड पैकेट है। इसके थोड़े से फीचर हम देख सकते हैं, इसमें आप दो किलोग्राम तक पैकेट भेज सकते हैं, ट्रैक करने की फैसिलिटी आपको मिल जाती है, ट्रेस करने की फैसिलिटी और फास्ट होता है, और दूसरा इकोनॉमिकल होता है, पिकअप फैसिलिटी आपको मिल जाती है, वॉल्यूम बेस्ड डिस्काउंट आपको मिल जाता है। नेटवर्क, नेटवर्क की बात करें सबसे पहले इनको बुक कहाँ पे किया जा सकता है, जितने भी देश में पोस्ट ऑफिस है यानी कि जितने भी डाकघर हैं सभी जगह पे आप पोस्ट इनको कर सकते हैं, बुक कर सकते हैं। और डेस्टिनेशन, डेस्टिनेशन मतलब गंतव्य, कौन कौन सी जगह को आप भेज सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया, भूटान, कंबोडिया, ठीक है, ये पढ़ लेना पीडीएफ से एक बार कहाँ कहाँ को भेज सकते हैं। टोटल सोलह यहाँ पे लिखे हुए हैं।
अगला है आपके पास the phrase port payee means, port payee का क्या अर्थ होता है? तो पिछली वीडियोस में भी हमने आपके पाँच या छः फ्रेज किए थे, ठीक है। परावन क्या होता है, उसके बाद आपका यहाँ पे पोर्ट पे ही तो शायद नहीं आया था, ये वाला हो गया, ठीक है। उसके बाद मेडिसमेंट अर्जेंट वाला था कुछ एक, उसके बाद आपका नी नी पास नेक्स्ट पेंडर था, कुछ इस तरह से पाँच छः हमने किए थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, एक या दो क्वेश्चन फंस ही जाते हैं एग्जाम में ये वाले। तो फ्रेज आपका पोर्ट पे जो है इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है पोस्टेज पेड, डाक शुल्क का भुगतान कर दिया गया है। आगे आपके पास registration of parcel addressed to and to is compulsory. कौन कौन से देशों को आप जब भी पार्सल भेजते हैं तो उसका पंजीकरण करवाना अनिवार्य होता है। नेपाल, भूटान को जब भी भेजते हैं, ठीक है। एक और भी है, देख लेना कौन सा, मैंने बताया भी था पिछली वीडियो में, याद नहीं रखा तो आपकी गलती है। अगला है आपके पास international reply coupons will be sold to any one individual at a time. एक ही बार में एक ही इंडिविजुअल को, एक ही व्यक्ति को कितने आपके इंटरनेशनल रिप्लाई कूपन बेचे जा सकते हैं? Not more than the ten, ठीक है। दस बेचे जा सकते हैं, दस से ज़्यादा नहीं बेचे जाएंगे। और दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर कॉमनवेल्थ वाले होते तब कितने हो जाने थे? थर्टी हो जाने थे, तीस बेचे जा सकते हैं एक इंडिविजुअल को एक बार में। आगे है आपके पास but is franc de droits, ये हम कर चुके हैं। Service in context of foreign parcel, तो ये आपके फॉरेन पार्सल के संबंध में एक वर्ड आता है, वर्ड क्या आता है, निर्देश है फ्रांक डी ड्रोइट्स। अब ये क्या सर्विस होती है भाई, क्या चीज़ है ये, कौन सी बला है? Payment of all charges by sender, जितने भी चार्जेस हैं, जितने भी शुल्क हैं, उनका भुगतान सेंडर के द्वारा कर दिया गया है। For their delivery free of customs and other charges. तो ये क्या चीज़ हो गई भाई, अब हमने बड़ी बार कर लिया कि जब भी कोई आप पार्सल वगैरह भेजते हैं फॉरेन कंट्री के लिए तो बहुत सारे ऐसे चार्जेस होते हैं जो आपके एड्रेस से लिए जाते हैं, रीपैकिंग चार्जेस, कस्टम चार्जेस, ये चार्जेस, वो चार्जेस आपके एड्रेस से भी लिए जाते हैं। सेंडर ने तो देने थे ही, जो वो दे चुका है, ठीक है। उसके बाद आपके रीपैकिंग चार्जेस भी आ गए उसी में, ठीक है, वो किससे लिए जाएंगे, एड्रेस से लिए जाएंगे। लेकिन यहाँ पे फ्रांक डी ड्रोइट्स एक ऐसी सर्विस होती है जिसके जरिए अगर आप फॉरेन पार्सल को भेजते हैं तो उसमें क्या होता है, जितने भी एक्स्ट्रा चार्जेस हैं वो भी उनका भुगतान कौन कर देता है, सेंडर कर देता है, प्रेषक कर देता है। इसका मतलब such parcels given to addressee free of charge, ऐसे जितने भी पार्सल होते हैं जो इस सर्विस के तहत जाते हैं उनका वितरण मुफ्त किया जाता है प्रेषक को, बिना किसी एक्स्ट्रा चार्जेस के किया जाता है। तो ये वाली सर्विस अब याद रखना, इसको भूलना नहीं है। Articles for personnel of Indian armed forces serving outside India will be treated as for all purposes.
भारत के बाहर सेवा कर रहे भारतीय सेनाओं के कर्मचारियों के लिए आप आर्टिकल भेजते हैं, लेख भेजते हैं, तो उनको कैसे ट्रीट किया जाता है सभी देशों के लिए इनलैंड आर्टिकल्स की तरह। क्या इनके ऊपर चार्जेस में शूट होती है? बिल्कुल भी नहीं होती है, ठीक है। इनके ऊपर भी वैसे ही चार्जेस लगते हैं जैसे इनलैंड के ऊपर लगते हैं। इनको भेजा कैसे जाता है भाई? जैसे इनलैंड आर्टिकल्स को भेजा जाता है, मतलब कि जितने भी उद्देश्यों के लिए इनके ऊपर होता है ये कैसे अप्लाई हो जाता है, इनलैंड आर्टिकल्स की तरह ही ट्रीट इनको किया जाता है। अगला है आपके पास articles for personnel in Indian armed forces serving outside India should be addressed to. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोला गया है आपके पास, ऐसे लेख जो इंडियन आर्म्ड फोर्सेस के कर्मचारियों को भेजे जा रहे हैं जो भारत के बाहर सेवारत हैं, ठीक है, तो उनको जो आर्टिकल्स भेजे जाएंगे कौन से एड्रेस पर भेजे जाते हैं? Indian army post office 56 APO, छपंजा APO या फिर फ्लीट मेल ऑफिस बॉम्बे। भाई 99 एपीओ तो आया ही नहीं क्योंकि उसके पते पर भेजे नहीं जाते हैं, इसलिए वो आया भी नहीं। तो Indian army post office 56 APO, ठीक है, एपीओ का मतलब ही आर्मी पोस्ट ऑफिस होता है, या फिर फ्लीट मेल ऑफिस बॉम्बे के पते पर भेजा जाएगा। Most important question है भाई, ध्यान रखना, अब गलती ना हो, 99 एपीओ को नहीं भेजे जाते हैं, सिर्फ 56 APO, fleet mail office Bombay, सिर्फ दोनों को ही भेजे जाएंगे। Printed paper service in foreign post corresponds to which service in inland post, ठीक है, अंतर्देशीय डाक में आपकी अगर कौन सी सर्विस है जो प्रिंटेड पेपर सर्विस के साथ मेल खाती है, प्रिंटेड पेपर सर्विस आपकी फॉरेन पोस्ट में होती है, तो इनलैंड पोस्ट में इसका सगा संबंधी, इसका जुड़वा भाई कौन है भाई? जुड़वा भाई इसका कौन है? बुक पैकेट। जैसे इनलैंड में बुक पैकेट सर्विस होती है वैसे ही फॉरेन पोस्ट में क्या होती है आपकी प्रिंटेड पेपर वाली सर्विस होती है। अगला है आपके पास conditions for withdrawal from post and alteration of address of foreign articles. विदेशी लेख आपने भेज दिया, महसूस आपको हो रहा है कि अभी यार गलती कर दी, उसको डाक से निकालना पड़ेगा या फिर उसमें कुछ भी आपको निकालना है या चेंज करना है एड्रेस को, तो ऐसी स्थिति में क्या आपको करना पड़ेगा या क्या कंडीशंस हैं वो पढ़ते हैं। सेंडर विड्रॉल और alter address of articles in course of transmission. सबसे पहली बात यहाँ पे बोली गई है कि जो सेंडर है, जो प्रेषक है आर्टिकल का, वो उसको डाक से निकाल भी सकता है और पते में परिवर्तन भी कर सकता है, ठीक है। जब वो ट्रांसमिशन के दौरान है, प्रसारण के दौरान वो उसको डाक से निकाल भी सकता है और उसके पते में परिवर्तन भी कर सकता है। अभी परिवर्तन कैसे करेगा? अभी भाई आर्टिकल आपका कहीं से कहीं पहुँच गया, क्या एड्रेस ही जाएगा? नहीं भाई, वो एप्लीकेशन वगैरह दे सकता है। अभी वहाँ पर आगे जो भी इंक्वायरी या जो भी आपकी काम किया जाएगा वो पोस्ट ऑफिस वाले ही करेंगे, क्योंकि अब मान लीजिए आर्टिकल दिल्ली पहुंच गया, आप कहीं और बैठे हुए हैं, तो आप एक कोने से दूसरे कोने में थोड़ी अपने आर्टिकल का एड्रेस चेंज करने जाएंगे, आप एप्लीकेशन दे सकते हैं। लेकिन ये फैसिलिटी है भाई, आप कर सकते हैं, टेंशन नहीं लेनी है। विदाउट रेफरेंस टू और कंसेंट ऑफ एड्रेसी, ठीक है, प्राप्तकर्ता की रेफरेंस और कंसेंट के बिना, ठीक है, उसको बताने की ज़रूरत भी नहीं है, उसको बताए बिना और उसकी मर्जी के बिना, ठीक है, उसकी रेफरेंस के बिना भी आप ये कर सकते हैं। Not intercepted by designation country, तो यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ क्या बोल रहे हैं कि वो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा उसको इंटरसेप्ट ना किया गया और डेस्टिनेशन कंट्री जो भी होगी, गंतव्य देश है, उसने उसको किसी कानून के उल्लंघन में इंटरसेप्ट ना कर लिया हो भाई, जब्त ना कर दिया गया हो या उसको पकड़ ना लिया हो। कन्फिस्केट का भी वही मतलब होता है, जब्त ना किया गया हो या फिर कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के द्वारा उसको नष्ट ना कर दिया गया हो। आपने ऐसी चीज़ भेज दी जो किसी देश के कानून के विरुद्ध है तो उसको नष्ट कर दिया जाता है या जब्त कर लिया जाता है, या तो एड्रेसी या फिर सेंडर उसके लिए जिम्मेदार होता है। बिकॉज इन्फ्रिंजमेंट ऑफ प्रोहिबिशंस, ठीक है, प्रोहिबिशन जो भी प्रतिबंध है उनकी जो भी कंडीशंस है उनको फॉलो नहीं किया था इसलिए रोक लिया उसको या डिस्ट्रॉय कर दिया। Addressee should submit written application. अब भाई ऐसा करना है आपको, या तो उसको विड्रॉ करना है, डाक से निकालना है, या फिर दूसरा यहाँ पे एड्रेस आपको चेंज करना है, तो एड्रेसी को क्या करना पड़ता है, एक रिटर्न एप्लीकेशन देनी पड़ती है, प्लस साथ में क्या होता है, फीस उसको देनी पड़ती है इन फॉर्म ऑफ पोस्टेज स्टैम्प्स। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका, जो फीस आप देंगे उसमें अल्टर करने के लिए या उसको डाक से निकालने के लिए वो कौन सी फॉर्म में देंगे, पोस्टेज स्टैम्प्स के रूप में दी जाती है। अगला क्वेश्चन है आपके पास, but is general maximum weight limit of small packets as per postal guide part two except for certain countries. कुछ एक देशों को छोड़कर आपके जो स्मॉल पैकेट होते हैं उनका सामान्यतः अधिकतम वजन कितना हो सकता है, टू के जी हो सकता है। Delivery fees for small packet, ये क्या चीज़ हो गई भाई, वितरण शुल्क लिया जाता है। मैंने बड़ी बार जगह पे ये चीज़ बोली गई है कि जैसे इनलैंड आर्टिकल भेजते हैं वैसे ही फॉरेन आर्टिकल्स का वितरण नहीं होता है। इनलैंड में कैसे होता है वितरण, फ्री ऑफ चार्ज, अगर एड्रेस सेंडर ने सारे एड्रेस चार्जेस दिए हैं तो एड्रेसी से कोई चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, लेकिन फॉरेन में ऐसा नहीं होता है भाई, बहुत सारे चार्जेस जो होते हैं वो एड्रेसी से भी लिए जाते हैं। तो ये क्या चीज़ हो गई, delivery fee for small packet, जो स्मॉल पैकेट होते हैं उनके लिए वितरण शुल्क up to 500 gram no charges, कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा 500 ग्राम तक। Small packet exceeding 500 grams, अगर स्मॉल पैकेट का वजन 500 ग्राम से अधिक हो जाता है, डिलीवरी फ़ी बाई एड्रेसी, तो एड्रेसी से डिलीवरी फीस ली जाएगी, प्राप्तकर्ता से वितरण शुल्क आपका लिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, postage payable on foreign parcel cover cover only outward journey. तो ये पहले थोड़ी देर पहले ही आया था कि आपको जब भी पार्सल भेजना है तो वो उसके ऊपर जो दिए हुए चार्जेस हैं वो किसको कवर करते हैं, सिर्फ आउटवर्ड जर्नी को। Of the parcel till office of destination, ये ऑफिस ऑफ पोस्टिंग है, ये ऑफिस ऑफ डेस्टिनेशन है। आपने पार्सल के लिए जो भी चार्जेस दिए वो यहाँ पर जाके ख़त्म हो जाते हैं। अब रीडायरेक्ट करना है, सेंडर को वापस भेजना है, कुछ भी करना है तो उसके लिए एक्स्ट्रा चार्जेस जो हैं वो देने पड़ते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे बोली गई है, कवर ओनली आउटवर्ड जर्नी, ये सिर्फ बाहरी यात्रा को कवर करता है, उसको रीडायरेक्ट करना, उसको वापस लेके आना, वापस लेके नहीं आना, मतलब वहाँ से जब वापस भेजेंगे तो उसके लिए चार्जेस लगते हैं। हमने थोड़ी देर पहले क्या किया, इक्विवेलेंट चार्जेस लगते हैं जितने आपके आउटवर्ड जर्नी के लिए लगे, मूलतः सामान्यतः उतने ही चार्जेस आपके इनवर्ड जर्नी के लिए भी लगते हैं। In case of undeliverable inward foreign parcel warehousing charge is imposed after. तो ये हमने कर लिया कि अगर कोई भी अनडिलीवरेबल, ठीक है, वितरण योग्य आपका वितरण योग्य नहीं वाला जो भी फॉरेन पार्सल होगा, ऐसा पार्सल जिसका वितरण नहीं हो पा रहा है, वेयरहाउसिंग चार्जेस कौन से दिन से लगने शुरू हो जाएंगे, कौन से दिन से नहीं, कौन से दिन के बाद लगने शुरू हो जाएंगे, तो सातवें दिन से, ठीक है, कौन से दिन से लगने शुरू हो जाएंगे, आठवें दिन से लगने शुरू हो जाते हैं और सातवें दिन के बाद। आगे है आपके पास certain charges also occur on the parcel with in outward transmission of destination, these are collected from. तो कुछ आपके चार्जेस होते हैं जो फॉरेन पार्सल के ऊपर, ठीक है, बनते हैं, जो आपके डेस्टिनेशन पर पहुंचने पर वितरण के समय किससे लिए जाएंगे, एड्रेसी ऑफ पार्सल, जो भी पार्सल का प्राप्त करता होता है उसके उससे लिए जाते हैं। आगे आपके पास Asia Pacific Postal Union was established in which year and with headquarter in which city. अब यहाँ पे दो तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। एक तो अगर आपसे पूछा जाए कि जब ये बना, ठीक है, यहाँ पे जैसे पूछा गया है कि ये इसकी स्थापना कब हुई और हेडक्वार्टर कहाँ पे था उस समय इसका जब ये बना, तो 1961 में वही मनीला फिलीपींस में था, अब कहाँ पे है, बैंकॉक थाईलैंड में है। ये थोड़ा सा फ़र्क समझ लेना, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के ही आंसर देना है। जब ये बना, ये पूछा गया है कि उस समय जब ये बना तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे बना था साथ में, तो मनीला में बना था। अभी चेंज हो गया, अभी कहाँ पे है आपका, बैंकॉक थाईलैंड में है। About articles posted on board ships, जहाज़ों पर जो भी आप आर्टिकल्स को पोस्ट करते हैं उनके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। Post office situated at a port of call और ship will accept mails posted on boards the ship if they are delivered loose to post office. समुद्र में जाने वाले जहाज़ों के लिए पड़ाव पतन पर स्थित डाकघर जहाज पर पोस्ट की गई डाक वस्तु स्वीकार कर लेगा, अब शर्तें कि वह डाकघर में खुले रूप में दे दी गई हों। तो जो भी आपके डाकघर, डाकघर नहीं, आपके हवाई समुद्री जहाज होते हैं, समुद्र में जाते हैं, डाकघर कैसे जाएगा, समुद्र में जाते हैं, तो जब भी वे पड़ाव पर कहीं पे खड़े होते हैं, ठीक है, कई जगह पे आके वो खड़े होते हैं, तो ऐसी स्थिति में वहाँ पर जो डाकघर होते हैं वो उनके उनमें जो भी जहाज़ों में पोस्ट किए जाते हैं आर्टिकल्स उनको एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन शर्तें वो खुले रूप में देने चाहिए, बंद करके नहीं देने हैं। बंद मतलब उनको किसी में डाल के नहीं देना, ऐसे खुली स्थिति में दे देने हैं। Articles posted during stay of ship in Indian port they should bear Indian post stamps. अगर तो जहाज कहाँ पे खड़ा है, भारतीय बंदरगाह पे खड़ा है, तो उसके ऊपर जो डाक टिकट होने चाहिए वो कौन से होने चाहिए, इंडियन पोस्ट स्टैम्प्स होने चाहिए, भारतीय डाक टिकट होने चाहिए। If posted in high seas they may be preferred with postage stamps of country to which vessel belongs. अब यहाँ पे दूसरी चीज़ क्या बोली गई है, अगर उनको पोस्ट किया जाता है हाई सीज में, यानी कि उस गहरे समुद्र में उनको पोस्ट किया जा रहा है, हाई सी में पोस्ट किया जा रहा है, तो उनके ऊपर जो चार्जेस देने हैं वो आपके कौन सी डाक टिकट के द्वारा दिए जाएंगे, जिस कंट्री से वो वाला जहाज़ बिलोंग करता है, जुड़ा हुआ है, उसी देश की पोस्टेज स्टैम्प्स का यूज़ करके उसके चार्जेस दिए जाएंगे।
अगला है आपके पास correspondence for personnel of Indian armed forces serving outside India, हमने कर लिया, should be address to Indian army post office या फिर फ्लीट मेल ऑफिस बॉम्बे। 96 APO को, 96 नहीं होता, 99 APO, ठीक है, उसको संबोधित नहीं किए जाएंगे। Postage paid shall be prepaid at inland rates, और इसके लिए जो डाक चार्जेस दिए जाएंगे वो कैसे होने चाहिए, प्रीपेड होने चाहिए, और कैसे अंतर्देशीय दर के हिसाब से उनके ऊपर चार्जेस लिए जाएंगे, पूरा भुगतान उनका कर देना है। Treated as inland article for all purposes, सभी उद्देश्य के लिए इनको इनलैंड आर्टिकल्स की तरह ट्रीट किया जाता है। Not exempted from postal charges, डाक शुल्क में कोई भी इनको छूट नहीं मिलती है। आगे आपके पास custom declaration in case of letter post articles containing dutiable goods, ऐसे आर्टिकल्स, ठीक है, पत्र मेल के जिनमें ड्यूटीएबल गुड्स है, सीमा शुल्क लगने योग्य वाला सामान है, वेयर एडमिसिबल जहाँ पे भी ज़रूरत है। And all small packets should be accompanied by custom declaration form, तो जितने भी स्मॉल पैकेट होते हैं उनके साथ भी आपके कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म होते हैं। They are of two types, ये दो प्रकार के होते हैं। कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म प्रेजेंट में जो यूज़ किए जाते हैं वो कौन कौन से हैं, C N twenty two, C N twenty three, ये दोनों प्रकार ही कस्टम डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो यूज़ किए जाते हैं। कब कब किए जाते हैं वो आपको पता होना चाहिए, अभी थोड़ी देर पहले भी ये क्वेश्चन आया था। अगला है आपके पास what is designation of official in charge of cash department, नकद विभाग का जो ऑफिशियल इंचार्ज होता है उसका डेजिग्नेशन क्या होता है भाई, ट्रेजरर होता है, वो खजांची होता है। Who will issue identification card on forwarding of an application by post master. अब यहाँ पे पोस्ट मास्टर किसकी बात की गई है, एसपीएम की बात की गई है, सब पोस्ट मास्टर की बात की गई है। तो जब भी आपका आइडेंटिफिकेशन कार्ड इशू करना होता है तो कौन करता है, एप्लीकेशन कौन भेजेगा। एक मान लीजिए पोस्ट मास्टर है, एक एप्लीकेशन भेजता है आइडेंटिफिकेशन कार्ड के लिए, तो आपका जो आइडेंटिफिकेशन कार्ड है इशू कौन करता है, पहचान पत्र कार्ड जो होता है हेड पोस्ट मास्टर, प्रधान पोस्ट मास्टर के द्वारा इसको किया जाता है। आगे है आपके पास each mail clerk is to make a check to see seal code and labels. तो जो भी मेल क्लर्क होता है, ठीक है, डाक क्लर्क जो होता है वो कौन कौन सी चीज़ों को चेक करता है, सील कोड, कोड क्या होते हैं जो धागे रस्सियाँ वगैरह बांधी जाती हैं, और लेबल जो लगाए होते हैं, इन सारी चीज़ों को वो एक बार चेक कर लेता है। आगे है आपके पास relation of sub and branch post office to their account offices. तो जो भी सब ऑफिस है, सब ऑफिस का अकाउंट ऑफिस कौन सा होता है भाई, हेड ऑफिस होता है, और ब्रांच ऑफिस का may be H O, may be S, may be S O, ठीक है, या तो हेड ऑफिस हो सकता है या सब ऑफिस हो सकता है, दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो इनमें रिलेशन क्या होता है, account and B O bags are exchanged daily with account office by B O and S O. तो ब्रांच ऑफिस या फिर सब ऑफिस के द्वारा डेली अपने अकाउंट एंड बीओ बैग्स को एक्सचेंज किया जाता है अपने अकाउंट कार्यालय के साथ, ठीक है, डेली आदान प्रदान उसका किया जाता है। H O cash book is maintained at H O, head office में आपकी जो एच ओ कैश बुक होती है उसको कहाँ पे मेंटेन किया जाता है, हेड ऑफिस में किया जाता है।
आगे आपके पास which office can not be a cash office, तो इनमें से कौन सा ऑफिस जो है कैश ऑफिस नहीं हो सकता है भाई, ब्रांच ऑफिस नहीं होता है। और इसकी जो डेफिनेशन है वो अच्छे से कर लेना। कैश ऑफिस में भी sub post office, head post office, general post office, भाई ये सभी कैश ऑफिस हो सकते हैं, नकद कार्यालय हो सकते हैं। और ये कहाँ पे स्थित होने चाहिए कि आपके क्या हो जाए, कैश ऑफिस हो जाए, तो एक बार पढ़ लेना डेफिनेशन अच्छे से। Who issue memorandum of distribution of work ये कर लिया। अगला क्वेश्चन है आपके पास, when a train drawn up at railway station platform it is stipulated to close window of van on the side of platform side. तो यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है कि जब भी कोई ट्रेन रेलवे प्लेटफॉर्म पर आ जाती है, कोई भी ट्रेन नहीं जिसमें डाक आपकी आनी है, तो जो वैन होती है उसकी विंडो आपको प्लेटफॉर्म साइड से क्या रखनी है, बंद रखनी है, सिर्फ ट्रेन वाली साइड को ही खुली रखनी है, वहीं से आपको डाक का आदान प्रदान जो है वो करना होता है। आगे है आपके पास मेल एब्स्ट्रैक्ट इज एक्चुअली क्या चीज़ होती है मेल एब्स्ट्रैक्ट, अभी इसके बारे में थोड़ा सा दिया हुआ है, पढ़ लेते हैं क्या बोला गया है। Mail abstract for transit sections, परिवहन अनुभागों का जो डाक सार होता है कौन से फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है, M forty two. Mail abstract for mail office, डाक कार्यालयों का डाक सार कौन से फॉर्म के ऊपर बनाया जाता है, एम फोर्टी थ्री के ऊपर इसको बनाया जाता है। Mail abstract is, abstract is divided into two parts, डाक सार को दो भागों में विभाजित किया होता है, मेल्स और बैग्स, ये दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया होता है। Mail abstract is actually total and balanced. ये क्या चीज़ बोल दी है भाई यहाँ पे, इसने बोला है कि मेल एब्स्ट्रैक्ट जो है एक्चुअल में होता है क्या है, टोटल प्लस बैलेंस, ठीक है, दोनों साइड में कितने भेजे बैग कितने रिसीव हुए, दूसरी साइड भी, ठीक है, ये दोनों का क्या होता है एक बैलेंस होता है, दोनों साइड में बराबर होना चाहिए, तो वो होता है आपका मेल एब्स्ट्रैक्ट। अगला है आपके पास ये पोस्ट ऑफिस और sorting office which exchanges mail with office in foreign country is known as. एक डाक कार्यालय या फिर छंटाई कार्यालय जो क्या करता है, विदेशों में स्थित कार्यालयों के साथ डाक का आदान प्रदान करता है, उसको ऑफिस ऑफ एक्सचेंज कहा जाता है, विनिमय कार्यालय उसको कहा जाता है। But can be the maximum weight of an air mail letter, letter का अधिकतम वजन कितना हो सकता है, तो ये भी वही चीज़ आ गई, इनलैंड में भी सेम है और फॉरेन में भी सेम है भाई, दो के जी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास, what is the maximum amount of cash that can be remitted through डाक सेवक accompanied by another डाक सेवक। ये हमने किया है शुरू में ही किया वीडियो में कि क्या होता है, एक आपका डाक सेवक है, अभी डाक सेवक कौन हो जाएगा, ग्रामीण डाक सेवक कौन होता है, बीपीएम हो सकता है, एमडी हो सकता है, एमसी हो सकता है। अब यहाँ पे एमसी मतलब आपका मेल कैरियर, भाई गलत नहीं समझना है किसी चीज़ को। तो क्या चीज़ बोली गई है, आपका एक डाक सेवक है जो दूसरे डाक सेवक के साथ जाके, यानी कि दो डाक सेवक हैं आपके, वो क्या कर सकते हैं, मैक्सिमम कितना रिमिटांस लेके जा सकते हैं, उनके थ्रू कितना धन प्रेषित किया जा सकता है, दो लाख रुपए किए जा सकते हैं।
Important member countries of A P P U पिछली वीडियो में हमने किया था। ये इंपॉर्टेंट मैंने इसलिए लिखा है क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया होगा, इसलिए लिख दिया इसको इंपॉर्टेंट, ये कर लेनी है। प्रीवियस वीडियो में आपने देख ली होंगी, नहीं देखी है तो जाके देख लेना, नहीं देखना चाहते गूगल सर्च कर लेना, मिल जाएंगी। Reply paid post card service is available for few countries. These countries are reply paid post card service. अब क्या होता है, आप पोस्ट कार्ड भेज रहे हैं, उसमें क्या चाहते हैं आप, चाहते हैं कि भाई जो एड्रेस ही है वो आपके लिए कोई रिप्लाई भेजे, लेकिन आप चाहते हैं कि भाई उसका खर्चा भी आप ही उठाएं, वो एड्रेस ही को ना देना पड़े, ठीक है। हो सकता है आपका कोई प्यार हो, लेकिन हो सकता है कोई ज़रूरी आपको उसकी एड्रेस जो भी उसका आंसर है उसकी आपको ज़रूरत हो। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, ये वाली सर्विस कुछ देशों को उपलब्ध है। कौन कौन से देश हैं? भूटान, बांग्लादेश और नेपाल, ठीक है। Reply paid post card service Bhutan, Bangladesh और नेपाल, इन तीनों देशों के लिए उपलब्ध रहेगी। Complaints regarding international articles should be given within time limit for inquiry and complaint. तो जो भी आपकी फॉरेन आर्टिकल्स के संबंधित अंतरराष्ट्रीय डाक से संबंधित कोई भी कंप्लेंट्स है तो उसको कितने समय के भीतर आपको देना है। Regarding articles of letter mail और पार्सल मेल, अगर तो आपके पत्र डाक या पार्सल डाक के संबंधित है, within one year from second day of posting. ये भाई किया हमने थोड़ी देर पहले ही ये क्वेश्चन किया कि ये जो एक साल होता है, हमने किया कि वहाँ पे क्या लिखा हुआ था, अगर आपको कंप्लेंट है, कोई इंक्वायरी करनी है, आपका वो कोई आर्टिकल है इंटरनेशनल वाला, चाहे लेटर मेल का है चाहे पार्सल मेल का है, तो उसके लिए आपको एक साल के समय के भीतर करनी होती है। और एक साल कब से गिना जाएगा? Following the day of the day of posting, जिस दिन आपने पोस्ट किया उसके अगले दिन से। अब यहाँ पे वही सेम चीज़ बोली है कि वन ईयर से, ठीक है, बारह महीने से पहले आपको करनी है from the second day of posting. वही सेम चीज़ हो गई, जिस दिन आपने पोस्ट किया उसके अगले दिन से एक साल के भीतर भीतर आपको कर लेनी है। और complaints regarding money order, money order है, वीपी है, सीओडी आर्टिकल है, within one year from date of posting, इसके लिए डेट ऑफ पोस्टिंग के एक साल के भीतर आपको ये इंक्वायरी करनी होती है। Inquiry fees not required for blind literature packet, अंध साहित्य पैकेट आपने भेजा है उसके लिए कोई भी पूछताछ शुल्क आपसे नहीं लिया जाएगा। Inquiry fees also payable for VP COD articles, भाई वीपी सीओडी आर्टिकल्स के लिए आपको इंक्वायरी फीस जो है वो देनी पड़ेगी। अगला है आपके पास foreign parcel should not contain contain, विदेशी पार्सल में क्या क्या नहीं होना चाहिए, not contain any document nature of personal correspondence, तो इसमें कोई भी ऐसा आपका पत्राचार नहीं होना चाहिए। और पत्राचार कैसा, व्यक्तिगत आपका कोई भी पत्राचार नहीं होना चाहिए, ठीक है, कोई भी ऐसा दस्तावेज ना हो जिसमें आपका व्यक्तिगत पत्राचार हो। In some countries single communication from sender to addressee of parcel permissible, कुछ एक देशों के लिए सिंगल कम्युनिकेशन, एकल पत्राचार सेंडर एड्रेसी को भेज सकता है।
आगे है आपके पास this restriction applies to parcel containing, लेकिन ये वाली जो रिस्ट्रिक्शन है ये अप्लाई कहाँ पे होती है, ये वाली यहाँ पे अप्लाई होती है। जैसे आपने क्या भेजा है, मैग्नेटिक टेप्स भेजी हैं, वायर भेजी है, डिस्क भेजी है, या कोई भी रिकॉर्डिंग मीडिया, ठीक है, जिसमें आप रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। In current, in nature of current and personal correspondence, जिसमें आपका कोई भी करंट वर्तमान का या आपका जो व्यक्तिगत पत्राचार है वो, ठीक है, ये रिस्ट्रिक्शन वहाँ पे अप्लाई होती है, वहाँ पे आप नहीं भेज सकते हैं। Documents of any nature can be sent through parcel only if, तो आप पार्सल में किसी भी प्रकार के दस्तावेज भेज सकते हैं, लेकिन क्या है, they are from sender and intended for the addressee of parcel और पर्सन लिविंग विद हिम। तो ये क्या होने चाहिए, ठीक है, आप उसमें दस्तावेज तो कोई भी भेज सकते हैं, लेकिन वो किसके लिए होना चाहिए भाई, जो पार्सल का एड्रेस ही है प्राप्त करता है या फिर प्राप्तकर्ता का मैं फैमिली मेम्बर है उनके लिए हो सकता है, या फिर जो भी आपका पार्सल का एड्रेस है उसके साथ जो व्यक्ति रहता है उसके लिए हो सकता है, तभी आप भेज सकते हैं। Documents relating only to goods in parcel, invoice, dispatch note, advice of delivery always permitted. तो आपके डॉक्यूमेंट्स, ठीक है, जिसमें आपका क्या है, इसमें इनवॉइस हो सकती है, ठीक है, डिस्पैच नोट हो सकता है, एडवाइस ऑफ डिलीवरी बिल, ये सारी चीज़ें हमेशा परमिट होती हैं, आपको इनमें कोई भी नहीं रोकेगा। रजिस्ट्रेशन नंबर, सीरियल नंबर वगैरह, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं, या ये यार जो भी आपके दस्तावेज हैं इनके लिए आपको कभी कोई रोक नहीं सकता है, नहीं रोका जाएगा। Foreign articles are liable to be opened for examination by custom department. तो जो फॉरेन आर्टिकल्स होते हैं, विदेशी लेख होते हैं, उनके ऊपर जो एग्जामिनेशन की जाती है, एग्जामिनेशन मतलब कि जांच की जाती है, जो भी सीमा शुल्क वगैरह होता है, तो वो कौन कर सकता है, वो कस्टम डिपार्टमेंट करता है, पोस्ट ऑफिस डिपार्टमेंट नहीं करता है। और एक चीज़ आती है पोस्टल अप्रेजर, ठीक है, और दूसरा ये वाले जो होते हैं principal postal appraiser, postal appraiser ये भी कस्टम अथॉरिटीज़ के ही होते हैं एम्प्लॉइज, ठीक है, ये डिपार्टमेंट के नहीं है, चाहे इनके साथ पोस्टल जरूर लगा होता है, तो ये आपके किससे होते हैं, कस्टम डिपार्टमेंट से जुड़े होते हैं। अगला है आपके पास the disposal of foreign article in case of article parcel treated as abandoned at office of delivery in foreign countries. तो ये पिछली वीडियो में भी आया था कि विदेशों में अगर आपके किसी पार्सल को अबंडन्ड मान लिया जाए, अबंडन्ड मतलब उसको त्यागा हुआ मान लिया जाए कि ना एड्रेस ही ले रहा है, ना ही सेंडर को भेजा जा सकता है अभी वापस, ठीक है, ऐसी कंडीशन आ जाए तो क्या किया जाएगा, उसको त्यागा हुआ माना जाता है, अबंडन्ड माना जाता है। और अबंडन्ड पार्सल के साथ क्या किया जाता है, the parcel will be destroyed, या तो उसको नष्ट कर दिया जाता है, या parcel will be sold by auction, या फिर ऑक्शन के जरिए, नीलामी के जरिए उसको बेचा जा सकता है। आगे है आपके पास registration charges for foreign letters are, तो जो भी विदेशी डाक में आप पत्र भेजना चाहते हैं, कैसे भेजना चाहते हैं, पंजीकृत करवा के भेजना चाहते हैं, कितने चार्जेस लिए जाते हैं, सेवेंटी रुपीज़ लिए जाते हैं। और अगर इनलैंड में देखें तो सिर्फ आपके सेवनटीन रुपीज़ लिए जाते हैं, सत्रह रुपये, एक जगह सत्तर रुपये, एक जगह सतारह रुपये लिए जाते हैं।
The return charges for international parcel are charged according to category, air और सरफेस। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो अभी जैसे हम बात कर रहे थे पहले कि अगर पार्सल जब भी वापस आता है सेंडर के लिए तो उसमें क्या होता है, वो क्योंकि पार्सल के जो चार्जेस हैं आउटवर्ड जर्नी को ही कवर करते हैं, तो वापस आने के लिए उसको इक्विवेलेंट चार्जेस देने पड़ते हैं, जितने उसने आउटवर्ड जर्नी के लिए दिए उतने उसको इनलैंड जर्नी के लिए देने पड़ेंगे। तो अब ये वही चीज़ में अब देखा जाता है, दूसरी चीज़ क्या देखी जाती है कि जो चार्जेस ये लिए जाएंगे इंटरनेशनल पार्सल के ऊपर, जो रिटर्न चार्जेस हैं उसके वापसी के शुल्क हैं, चार्ज अकॉर्डिंग टू कैटेगरी, ये उसकी कैटेगरी के हिसाब से भी लिए जाते हैं कि वो बाई एयर आया है, बाई सरफेस आया है, तो उसी के हिसाब से लिए जाते हैं। Air mail bags should be closed when there there are. Air mail bags होते हैं कब उनको बंद किया जाता है, बंद कब किया जाता है मतलब कि कब उनको बनाया जाता है, तो मोर देन 150 आर्टिकल्स, अगर 150 से ज़्यादा आर्टिकल्स हो तभी उनको बनाया जाएगा एयर मेल बैग्स को। आगे आपके पास है foreign article received for delivery in India is returned और redirected out of India then the custom duty imposed on it should be cancelled. एक फॉरेन पार्सल था, ठीक है, अब भारत में उसको वितरण के लिए प्राप्त तो हो गया, लेकिन उसको रीडायरेक्ट करना है या रिटर्न करना है किसी विदेश को, तो ऐसी स्थिति में जो कस्टम ड्यूटी उसके ऊपर लगाई जाती है उसको कैंसिल कर दिया जाता है। कस्टम ड्यूटी कौन लगाता है, हमने अभी किया, आपका ध्यान होगा तो आपको पता होगा। On the authority of the following officers, a mail office may redirect any article, intercept and deliver any article to the addressee. तो क्या होता है, अभी आप सोच रहे होंगे आपको तो कभी ऐसा देखना नहीं पड़ा क्योंकि आप करते हैं पोस्ट ऑफिस में काम, आप मेल ऑफिस में काम नहीं कर रहे हैं। अगर मेल ऑफिस में काम कोई करता है, अभी नहीं करता होगा, नहीं करता है तो मैं बता देता हूँ, मैं भी नहीं करता, लेकिन मुझे इतना थोड़ा सा पता है कि वो क्या करते हैं, जो मेल ऑफिस होते हैं, डाक कार्यालय होते हैं, वो किसी भी लेख को पुनर्निर्देशित, उसको रोकना या फिर प्राप्तकर्ताओं को वितरण करना, ये सारे काम नहीं कर सकते हैं। अगर करने हैं तो अथॉरिटी उनको चाहिए होती है। कौन अथॉरिटी देता है? डायरेक्टर जनरल और हेड ऑफ सर्कल, इन दोनों की अथॉरिटी के बिना ये वाले काम कोई भी डाक कार्यालय नहीं कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस में तो होता ही है, ठीक है, इंटरसेप्ट करना, डिलीवर करना, ठीक है, रिडायरेक्ट करना, ये सारे तो होते हैं, लेकिन डाक कार्यालय में भाई अथॉरिटी चाहिए होती है अगर ये वाले काम जो हैं वो करने पड़ जाएँ। आगे है आपके पास है village sorting list is prepared on which form. Village sorting list ग्रामीण ग्राम छंटाई सूची जो है कौन से फॉर्म के ऊपर बनाई जाती है, एम फिफ्टी टू के ऊपर इसको बनाया जाता है। आगे आपके पास village sorting list prepared and supplied to each post office by, प्रत्येक डाक कार्यालय को ग्रामीण डाक छंटाई सूची जो होती है कौन तैयार करके देता है और कौन भेजता है, सब डिविजनल इंस्पेक्टर कौन होता है, ए एस पी होता है, इंस्पेक्टर पोस्ट होता है, भाई वही बनाएगा वही भेजेगा।
आगे आपके पास हाउ टू डिस्पोज, ये भाई मैंने भी नहीं लिखा है, क्यों नहीं लिखा मुझे भी नहीं पता, आपको पता है बता देना। How to dispose of unclaimed registered covers marked mobilisation और रिसर्विस, ये बताना है आपको कमेंट सेक्शन में अगर कोई है ज्ञानी सज्जन तो। आगे आपके पास when remittance is made to an SO through a special carrier, यदि किसी स्पे-, स्पेशल विशेष वाहक के जरिए किसी एसओ को धन प्रेषण दिया जाता है, रेमिटांस दी जाती है, ठीक है। अभी क्या होता है कि मैंने जैसे हम बात कर रहे थे इनसफिशिएंट फंड है, तो उसको क्या किया जाता है, आपका एचओ देगा, दूसरा एसओ से वो ले सकता है। तो क्या किया जाता है, कोई लेके आएगा, अभी ऐसे तो हवा में पैसे आने से रहे, तो उनको कोई लेके जाता है, स्पेशल कैरियर जो होता है वो लेके जाता है। In which document a remark should be written for the information of the SPM as to how the money has been sent. तो इसमें क्या होता है, इसमें होता है कि एसपीएम की जानकारी के लिए कौन सी चीज़ में इस चीज़ को बताया जाता है, इस चीज़ को निर्दिष्ट किया जाता है कि आपको जो पैसे भेजे गए हैं वो कैसे भेजे गए हैं। तो एसओ स्लिप में इस चीज़ को रिमार्क किया जाता है, ठीक है, कि आपको जो पैसे भेजे जा रहे हैं ये कैसे भेजे जाएंगे। अब यहाँ पे एस बी सेवन वाले एक फॉर्म होता है, ठीक है, S B seven A, seven B, seven C, ये पूछा जाता है क्वेश्चन, ठीक है, बड़ी बार पूछा जाता है और आपको पता भी होना चाहिए। तो एस बी सेवन फॉर्म जो होता है कौन सा होता है, विड्रॉल फॉर्म होता है भाई, जिससे आप पैसे निकलवाते हैं, उसके ऊपर लिखा होता है एस बी सेवन। अब एस बी सेवन ए क्या होता है, उसी का आगे छोटा भाई है, application for closure of account on maturity. Maturity क्या होती है, जब आपने अकाउंट खुलवाया तो एक स्पेसिफिक टाइम होता है, आपको बताया हुआ कि उस समय के बाद आपका अकाउंट प्लस जो भी उसमें डिपॉजिट आपने किया प्लस इंटरेस्ट जो भी बनेगा उसके ऊपर वो आपको मिलेगा। टी डी पाँच साल की, एक साल की, दो साल, तीन साल बाद इस तरह मैच्योर होते हैं। एम आई एस है पाँच साल के बाद मैच्योर होगा, एस सी एस है, उसी तरह से बाकी जितने भी अकाउंट हैं उनका एक टाइम पीरियड होता है, इतने समय के बाद ये परिपक्व हो जाएंगे, आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा, आपने जो डिपॉजिट किया है वो मिल जाएगा। तो उसका जब मैच्योर होने पर आपको बंद करना होता है अकाउंट, तो उसके लिए जो एप्लीकेशन यूज़ होते हैं या फॉर्म यूज़ होता है वो कौन सा है, एस बी सेवन ए। आगे आपके पास S B seven B, application for premature closure of account. अब आपने टी डी का पाँच साल का अकाउंट खुलवा लिया, अब मेरे जैसे होते हैं ना कहीं कि खुलवा लिया, अभी बाद में फिर से ज़रूरत पड़ गई, पैसे हैं नहीं, वही निकलवाने पड़ेंगे, तो उनको क्या करना पड़ता है, वो पाँच साल पूरे होने से पहले ही निकलवाने पड़ते हैं, उसको कहते हैं प्री मैच्योर क्लोज करना। अब उसके लिए जो फॉर्म यूज़ होता है एस बी सेवन का यूज़ किया जाता है। आगे इसका सबसे छोटा भाई आ जाता है S B seven C, application for loan withdrawal from R P L I, so sorry यहाँ पे लिखो R D, R P L I कहाँ से आ गया यहाँ पे R D, P P F and S S C account. अब मेरे जैसा गरीब बंदा उसको चाहिए लोन, ठीक है, यहाँ चाहिए उसको विड्रॉल, आपने आर डी खुलवा लिया, उसमें पता है आप लोन ले सकते हैं, पी पी एफ में आप लोन ले सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं, एस एस सी में भी आप लोन तो क्या पता है, लेकिन आप उसमें विड्रॉल कर सकते हैं। तो उसके लिए जो फॉर्म यूज़ किया जाता है वो कौन सा किया जाता है, S B seven C form का यूज़ किया जाता है। तो ये एस बी वाले जितने भी फॉर्म है ये आपको अब अच्छे से याद होने चाहिए, पूछे जाते हैं एग्जाम में।
अगला क्वेश्चन है आपके पास, the head sorting assistant mail guard of a set or a section or a mail office which is exempted from record office attendance. तो एक ऐसा प्रधान छंटाई सहायक मेल गार्ड, ठीक है, किसी भी आपके किसका डाक कार्यालय अनुभाग के सेट का जो प्रधान छंटाई सहायक होता है या मेल गार्ड होता है, which is exempted from record office attendance, जिसे रिकॉर्ड कार्यालय की अटेंडेंस से छूट मिलती है, should send the work papers of the set to record office in. तो वो क्या करता है, रिकॉर्ड कार्यालय को अपने कार्यपत्रों को कैसे भेजता है, in a closed bag duly invoiced in a mail list. तो एक बंद थैले में भेजता है और कैसे, डाक सूची में उनको ड्यूली इनवॉइस करके। अगला क्वेश्चन आपके पास, insurance seals used in mail office must always remain in whose possession and who is answerable if any improper use is made of it. तो जो इंश्योरेंस सील होती है, बीमा मोहर होती है किसी भी डाक कार्यालय की, हमेशा किसकी अभिरक्षा में रहती है, जो इसकी इम्प्रॉपर यूज़ यानी कि इसका अगर गलत इस्तेमाल होता है तो कौन इस चीज़ के लिए जवाबदेह रहेगा, हेड सॉर्टिंग असिस्टेंट, क्योंकि आपकी इंश्योरेंस सील हमेशा उसकी पोजेशन में रहती है, उसकी कस्टडी में रहती है, वही इसके लिए जिम्मेदार होता है अगर इसका कहीं पे गलत यूज़ किया जाता है। The operation in A M P C, operation दूसरा नहीं, ऑपरेशन थिएटर वाला दूसरा। ए एम पी सी क्या होता है, ऑटोमेटिक मेल प्रोसेसिंग सेंटर में ऐसा कार्यालय which is performed at the point where mails are received and machinable articles are separated into machinable and non machinable mails is called as. तो ए एम पी सी में ऐसा ऑपरेशन जो ऐसे पॉइंट पे किया जाता है जहाँ पे डाक प्राप्त होती है और मशीनेबल आर्टिकल्स को मशीनेबल और नॉन मशीनेबल मेल्स में डिवाइड किया जाता है, सेपरेट किया जाता है, अलग किया जाता है, उस ऑपरेशन को या उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है कलिंग। ठीक है, ये कलिंग जब भी आए तो समझ आना ये क्या चीज़ हो जाएगी। एम पी सी में ऐसा पॉइंट जहाँ पे मशीनेबल आर्टिकल्स को नॉन मशीनेबल और मशीनेबल मेल्स में सेपरेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन आपकी है, concession of free redirection of first class mails whether surcharged or non surcharged received from foreign countries available to which class of mails. तो यहाँ पे हमारे पास कौन से आपके आर्टिकल्स होते हैं, चाहे वे सरचार्ज्ड हैं अनसरचार्ज्ड हैं, प्रथम श्रेणी के ये आर्टिकल्स होते हैं जिनको क्या मिलती है, छूट मिलती है, जिनको फ्री रिडायरेक्शन दी जाती है भारत के भीतर। तो कौन से होते हैं, एरोग्राम्स होते हैं, और इनकी इनलैंड में कोई भी इस तरह की कोई श्रेणी आपके पास उपलब्ध नहीं है। Unpaid and insufficiently paid articles of correspondence received from abroad must be marked for taxation only at office of exchange. तो जो भी आपके अनपेड या इनसफिशिएंटली पेड आर्टिकल्स प्राप्त होते हैं विदेशों से, ठीक है, जो भी पत्राचार प्राप्त होगा उनको ऑफिस ऑफ एक्सचेंज में उनके ऊपर जो भी चार्जेस हैं वो लगाए जाते हैं। All such articles will however generally be received from the country of origin with an impression of which stamp. तो जब भी ये प्राप्त होते हैं, जो भी आपके अनपेड और इनसफिशिएंटली पेड आर्टिकल्स विदेशों से प्राप्त होते हैं, तो इनके ऊपर एक स्टैंप लगी होती है, और वो कौन सी स्टैंप होती है, टी स्टैंप लगी होती है, समझ आना, अनपेड और इनसफिशिएंटली पेड ये लेटर्स हैं।
Complaints about the assessment of custom duty are dealt with only by custom duty से संबंधित, सीमा शुल्क से संबंधित कोई भी आपको शिकायत है उस चीज़ के बारे में जो कंप्लेंट आपको करनी है वो किसको करनी चाहिए, कस्टम अथॉरिटीज़ को की जाएगी। Responsibilities of sender for foreign post, विदेशी डाक के लिए जो सेंडर है, जो प्रेषक है, उसकी क्या जिम्मेदारी बनती है। Under the UPU convention and parcel post agreement sender of postal articles containing prohibited goods become liable. तो अगर आपने आर्टिकल भेज दिया, ठीक है, किसी ने सेंडर ने आर्टिकल को भेजा है, रास्ते में उसमें कोई भी ऐसा सामान पाया जाता है जो प्रोहिबिट है, तो पार्सल पोस्ट एग्रीमेंट और यूपीयू कन्वेंशन एग्रीमेंट के अंडर वो क्या हो जाएगा, उस चीज़ के लिए जिम्मेदार होगा। पोस्ट ऑफिस की कोई जिम्मेदारी नहीं बनती है। Under section 61 of Indian post office act, उसके बाद indian post office एक्ट का सेक्शन जो 61 है, person can be proceeded against for contravention of section 19 which prohibits transmission by post of anything injurious। उसके बाद यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है, indian post office का जो सेक्शन 61 है उसके तहत अगर कोई भी कॉन्ट्रावेंशन पाई जाती है चीज़ तो उस व्यक्ति के खिलाफ जो है कार्रवाई की जा सकती है। सेक्शन 19, ठीक है, सेक्शन 19 के अंडर जो क्या करता है, कुछ आर्टिकल्स को प्रोहिबिट करता है, ठीक है, प्रतिबंधित करता है ट्रांसमिशन के लिए, तो उसके अंडर इसके ऊपर किसी भी व्यक्ति के ऊपर प्रोसीड किया जा सकता है, उसके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है। Acceptance of article by postal administration after checking for posting can not absolve the sender of the of this responsibility. अब यहाँ पे क्या चीज़ बोली गई है, यहाँ पे बोला गया है कि मान लीजिए कोई आर्टिकल भेजा जाना है, उसको पोस्टल एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, डाक प्रशासन के द्वारा एक्सेप्ट कर लिया गया है ट्रांसमिशन के लिए, लेकिन उसकी एक्सेप्टेंस आपके सेंडर को इस चीज़ की जिम्मेदारी से फ्री नहीं करती है कि रास्ते में अगर वो आपका उसमें प्रोहिबिट निकल जाता है कोई भी कंडीशन या दूसरे देश में उसको इंटरसेप्ट कर लिया जाता है, तो इन सब चीज़ों से वो छूटता नहीं है, ठीक है, उसकी जिम्मेदारी जो वो बनी रहती है। Sender becomes liable to the same extent as the postal administration for the damage caused by such an article to other postal article sent which it with it. तो अगर ऐसा आर्टिकल आपने भेज दिया है, ठीक है, जिसकी वजह से दूसरे किसी आर्टिकल को नुकसान हुआ है, तो जितनी जिम्मेदारी पोस्टल एडमिनिस्ट्रेशन की बनती है उतनी ही जिम्मेदारी प्रेषक की भी बनेगी। अगला क्वेश्चन आपके पास, how much inquiry fees required to be paid for registered blind literature packet in foreign post. तो यहाँ पे आपको इंक्वायरी फ़ी कर कितनी देनी पड़ेगी, हमने थोड़ी देर पहले किया कि ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट के लिए आपको इंक्वायरी करनी है तो इंक्वायरी फ़ीस उसके लिए नहीं लगती है, नो फीस इज़ रिक्वायर्ड। आगे आपके पास categories of foreign postal articles are, तो फॉरेन पोस्टल आर्टिकल्स में जो भी लेटर्स होते हैं, लेटर्स नहीं आर्टिकल्स, ठीक है, जो भी लेख होते हैं उनकी सिर्फ दो ही श्रेणियाँ, एक लेटर पोस्ट और दूसरी पार्सल पोस्ट। पिछली वीडियो में हमने किया था लेटर पोस्ट में, शायद इस वीडियो के लास्ट में भी है, फिर से बता दूंगा मैं आपको।
Articles liable to export duty in foreign post, विदेशी डाक में ऐसे लेख जिनके ऊपर एक्सपोर्ट ड्यूटी लगनी है, निर्यात शुल्क लगना है। Detention at outward office of exchange, उनको ऑफिस ऑफ एक्सचेंज में रोके रखा जाता है। कौन से? आउटवर्ड ऑफिस ऑफ एक्सचेंज में। Sender are informed by custom authorities directly. अब यहाँ पे पोस्ट ऑफिस की कोई भी बीच में जवाबदेही नहीं होगी, ठीक है, पोस्ट ऑफिस का बीच में कोई भी काम नहीं है। प्रेषक को इस चीज़ के बारे में एक्सपोर्ट ड्यूटी देने के लिए कस्टम अथॉरिटीज़ डायरेक्ट इन्फॉर्म करती हैं। रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ ड्यूटी, और जो भी ड्यूटी बनती है उसकी payment, post office not undertake to collect the export duty which has to be paid by the sender as directly by custom authorities. तो जो भी कस्टम अथॉरिटीज़ के द्वारा हमने यहाँ पे किया कि सेंडर को डायरेक्ट कौन इन्फॉर्म करता है, कस्टम अथॉरिटीज़ करती हैं। तो जो कस्टम अथॉरिटीज़ ने डायरेक्ट की होंगी जो भी कस्टम ड्यूटी, वो सेंडर को डायरेक्ट देनी पड़ती है, ठीक है। पोस्ट ऑफिस में इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं होती है, ठीक है। पोस्ट ऑफिस कोई भी इस चीज़ के लिए वचनबद्ध नहीं है कि वो ड्यूटी एकत्र करेगा, ऐसी ठीक है चीज़ों के लिए पोस्ट ऑफिस जिम्मेदार नहीं होता है। आगे articles will be transmitted onwards when the custom authorities give their clearance for the same. तो यहाँ पे जब उसको बिल्कुल क्लियरेंस दे दी जाएगी कस्टम अथॉरिटीज़ के द्वारा, तभी उस आर्टिकल को आगे ट्रांसमिट किया जाएगा फॉरेन कंट्री के लिए। अगला है आपके पास when postage is prepaid in cash for posting of registered newspaper then which words are to be written on it. तो जब भी आपने न्यूज़पेपर को पोस्ट करना है और आपने उसके लिए जो चार्जेस है उनका पूरा भुगतान कर दिया है कैश में, तो वर्ड्स एक लिखे जाते हैं। कौन से word? Postage paid and port pay word ये लिखे जाते हैं। और ये वर्ड जो एक थिक बॉर्डर में एनक्लोज होते हैं। यहाँ पे दिया हुआ words postage paid and port pay enclose by thick border with in with an area not less than 300 square square millimetre. जो इसका एरिया है इस थिक बॉर्डर का, ये 300 स्क्वायर मिलीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। आगे है आपके पास the fees for the special services of registration acknowledgement advice of delivery. अभी भाई फॉरेन पोस्ट में जो एक्नॉलेजमेंट होती है उसको एक्नॉलेजमेंट नहीं एडवाइस ऑफ डिलीवरी कहा जाता है। इनलैंड में तो एक्नॉलेजमेंट कहते हैं, लेकिन फॉरेन में क्या कहा जाएगा? Advice of delivery. Insurance fees etcetera on foreign post articles are uniform for all destinations. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इंपॉर्टेंट नहीं मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या बोला गया कि जो स्पेशल सर्विसेज होती हैं, ठीक है, विशेष आपकी सुविधाएं होती हैं, जैसे पंजीकरण करवाना, एडवाइस ऑफ डिलीवरी है, बीमा करवाना किसी भी लेख का फॉरेन पोस्ट में, तो यूनिफॉर्म फॉर ऑल डेस्टिनेशन सभी गंतव्यों के लिए ये सेम रहती है। जो एक देश के लिए फीस लगेगी दूसरे के लिए वही लगेगी, चाहे वो देश दूर का है चाहे नज़दीक का है। Also for certificate of posting and late fees, late fees भी और सर्टिफिकेट ऑफ पोस्टिंग, ये सारी चीज़ों के लिए जो चार्जेस हैं वो सेम रहेंगे, इसमें कोई भी एक्सेप्ट मतलब अलग नहीं होंगे किसी भी देश के लिए।
Air surcharges and combine air mail charges vary according to destination, लेकिन जो एयर सरचार्ज लगाए जाते हैं और कंबाइंड एयर मेल चार्जेस लगाए जाते हैं डेस्टिनेशन के अकॉर्डिंग अलग अलग हो सकते हैं। आगे है आपके पास important points connected with foreign post. Foreign post के संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, महत्वपूर्ण बिंदु। फर्स्ट क्लास मेल्स सरचार्ज और unsurcharged are eligible for free redirection by air within India. तो प्रथम श्रेणी के जितने भी आपके लेख होंगी, मेल होंगी, ठीक है, डाक होगी, चाहे वो सरचार्ज है अनसरचार्ज है, उसको भारत के भीतर फ्री रिडायरेक्शन दी जाती है, पुनर्निर्देशन दिया जाता है। Fees pay for recall not refunded any case. Recall क्या होता है? रिकॉल होता है वापस बुलाना, ये आपको भी पता होगा, रिकॉल वापस बुलाना है, लेकिन किसको वापस बुलाना? लेख को वापस बुलाना। चाहे अभी लेख को अगर आपने भेज दिया, आपको ख्याल आया अभी नहीं भेजना था यार, वापस चाहिए, तो आप कर सकते हैं। उसके लिए जो आपने एक बार फीस दे दी वो रिफंड नहीं होगी, चाहे आपका लेख रिकॉल हो सका है या नहीं हो सका है, वो पोस्ट ऑफिस की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, लेकिन आपकी रिकॉल फीस आपको वापस बिल्कुल भी नहीं मिलेगी, रिफंड नहीं होगी। Weight more than 500 grams है, warehousing charges at the rate per day commencing from eighth day collected from addressee at the time of delivery. 500 ग्राम से अधिक होने पर किसी भी आर्टिकल के लिए वेयर हाउसिंग चार्जेस आठवें दिन से लगाने शुरू कर दिए जाते हैं, जो कि आपसे वितरण के समय प्राप्तकर्ता से लिए जाएंगे। और आगे आपके पास minimum and maximum weight of bulk bag. अब कुछ होते हैं ना जिनका मैक्सिमम ही वेट होता है, लेकिन कुछ होते हैं जिनका मिनिमम वेट भी होता है। अब मिनिमम वेट में क्या है, अभी आप पाँच के जी यहाँ पे बोला है मिनिमम वेट, तो मान लीजिए अभी यहाँ पे आपको सिर्फ एक ही के जी तक सामान भेजना है, मिनिमम वेट बोल रहे हैं पाँच के जी है, तो क्या करेंगे आप, क्या उसमें रेत थोड़ी डालेंगे। अभी उसमें क्या होता है, उसके लिए जो चार्जेस आपसे लिए जाएंगे उस एक किलोग्राम के लिए भी आपसे पाँच किलोग्राम वाले चार्जेस लिए जाएंगे, और इसका वजन तीस किलोग्राम से अधिक नहीं होना चाहिए। आगे है और लास्ट ही है ये क्वेश्चन, तो अभी थोड़ी देर पहले हमने किया था कि categories of foreign postal articles दो ही होती हैं, ठीक है, एक लेटर पोस्ट है, दूसरी मैं लिखना भूल गया हूँ, पार्सल पोस्ट होती है, नहीं लिखा हुआ है, ठीक है, पार्सल पोस्ट और एक मनी ऑर्डर भी है। मनी ऑर्डर को छोड़ दो, पार्सल पोस्ट और लेटर पोस्ट, ये दो श्रेणियाँ होती हैं फॉरेन पोस्ट में। अभी जो लेटर पोस्ट है उसमें भी अलग अलग श्रेणियाँ हैं। उसमें क्या है, सबसे पहले लेटर्स हैं, पोस्ट कार्ड्स हैं। ये भाई एल सी पढ़ते हैं आप, ए ओ पढ़ते हैं, तो भाई अब ध्यान रखना है जब भी आप post office guide part two पढ़ेंगे तो उसमें एल सी का letter at cards, postal manual, postal foreign manual आप पढ़ते हैं, एल सी का मतलब लेटर्स एंड कार्ड्स, तो यहाँ पे लेटर्स एंड पोस्ट कार्ड, ये दो श्रेणियाँ आपकी एल सी में आ जाती हैं, लेटर एंड कार्ड्स। उसके बाद ए ओ आता है एक ओटर सब्जेक्ट, जिसमें आपके आते हैं प्रिंटेड पेपर्स, जिसमें आपकी बुक भी आती है, रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर भी आता है, स्मॉल पैकेट और लिटरेचर फॉर दी ब्लाइंड, इनके ब्लाइंड लिटरेचर पैकेट भी आता है। इन सभी को ओटर सब्जेक्ट में गिना जाता है। तो ये थे PA/SA के एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस।
आपको किसी भी क्वेश्चन में गलत मेरा लगा हो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इतना अगर किसी को लगता है ना गलत है और बाकियों की वो हेल्प कर देगा ना तो उसका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि दूसरों की जो हेल्प करते हैं भगवान उनकी भी ज़रूर मदद करता है। तो आप उस चीज़ के लिए कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और साथ में रेगुलर क्लासेस जो हमारी चल रही हैं, आप कोई से भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो डिपार्टमेंटल का, ज़रूर हमारे साथ जुड़ के अपनी तैयारी को और बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। आप चाहे postman की कर रहे हैं, आप मेल गार्ड की कर रहे हैं, वो सेम ही होता है एग्ज़ाम उनका। आप एमटीएस की कर रहे हैं, PA/SA के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे हमें मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। हैंड रिटन नोट्स हम आपको देते हैं, बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में लिखे हुए, जो आपको समझने में बिल्कुल कहीं पे भी परेशानी नहीं होगी। अगर परेशानी होती है तो भाई वीडियो लेक्चर्स साथ में दिए जाते हैं और आपको कितना याद रहा है, आपको कितना आता है, उस चीज़ के लिए डेली आपसे एग्जाम लिए जाते हैं। और साथ में इंपॉर्टेंट चीज़, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स होते हैं वो इतने ज़्यादा करवाए जाते हैं, लगभग तीस चालीस क्वेश्चन पेपर्स जो हैं करवाए जाते हैं, पूरी पीडीएफ आपको दी जाती है दोबारा से रीटाइप, क्योंकि सभी सर्कल में भी क्या है, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज आपको एक साथ देखने को नहीं मिलती हैं, उनको रीटाइप करके बनाया गया है, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में अच्छे से उनको दोबारा से कन्वर्ट करके बताया हुआ है। क्योंकि कई बार एग्जाम में क्या होता है, एग्जाम में जो हिंदी लिखी होती है वो डायरेक्ट आपकी गूगल से ट्रांसलेट करके लिखी होती है, जो बिल्कुल गलत होती है, हिंदी वाले भी समझ नहीं पाते हैं, इंग्लिश वालों ने तो क्या ही समझना है उसको, तो वो भी दोबारा से रीटाइप करके बनाई होती है। तो उन सभी चीज़ों का फ़ायदा आपको उठाना है तो आपको हमारे साथ जुड़ जाना है, ठीक है। कोई से भी एग्ज़ाम की तैयारी करनी हो आपको मैसेज कर देना और हमारे साथ जुड़ के उसका ज़रूर अच्छे से कर लेना है और आपका एग्ज़ाम ज़रूर क्लियर हो जाएगा, आप अच्छे मार्क्स ला पाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। Thank you.